Good afternoon everybody. तो कल का लेक्चर समझ में आया? क्लियर? कौन सा वाला क्लियर? क्लियर दो अर्थ होते हैं क्लियर के, समझने समझने के ऊपर है कौन सा क्लियर है। तो चलो नेक्स्ट, अब हम आगे चलते हैं। तो लास्ट क्लास में हम लोग आपके देख रहे थे क्या, भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858, इसको हमने समझ लिया किस तरह से आपके ब्रिटिश क्राउन भारत पर शासन करेंगे। ब्रिटेन के अंदर इंडिया मिनिस्ट्री का गठन होगा, इंडिया मिनिस्ट्री का आपके मिनिस्टर कौन होगा, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, पंद्रह सदस्यीय मेंबर इसको आपके मदद देंगे, ठीक है। और ये आपके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भारत पर क्या करेगा, शासन करेगा। सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के अंडर में आपके कौन आएगा, governor general of India and viceroy, और अपनी ये लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव काउंसिल से भारत के ऊपर अपना शासन करेगा, ठीक है। ये यहां तक देखा। अब आते हैं हम इससे आगे। तो ये हम आपके देख चुके थे। अब इसके बाद में नेक्स्ट आते हैं अगले एक्ट पे। तो हमने आपको कल बताया कि अठारह सौ अट्ठावन में एक तरफ तो ब्रिटिश क्राउन का शासन भारत पे लागू हुआ, ठीक है, और इधर क्या होता है कि अठारह सौ सत्तावन में आपके भारत के अंदर क्रांति हो चुकी होती है। अब यहां दो घटनाएं आपके एक साथ चल रही होंगी। एक तरफ तो ब्रिटिश क्राउन भारत के ऊपर शासन कर रहे हैं, ठीक, और दूसरी तरफ इधर जब भारत में क्रांति आपके असफल होती है, यानी रिवॉल्ट अनसक्सेस हो चुका था, तो भारत के अंदर जो आपके लीडर्स थे उनकी ये समझ में आ गया कि क्रांति से हम स्वतंत्रता को प्राप्त नहीं कर सकते, और हमें अगर स्वतंत्रता को प्राप्त करना है तो हमें क्रांति की जगह करना होगा आंदोलन, यानी कि मूवमेंट। अब क्रांति और आंदोलन दोनों में क्या डिफरेंस होता है? तो रिवॉल्ट का मतलब होता है सडन चेंज, अचानक से बदलाव, ठीक है। किसी भी सिस्टम में अगर हम रातों रात चेंज कर दें तो ये कहलाता है आपके रिवॉल्ट यानी कि क्रांति। और मूवमेंट का आपके अर्थ होता है सिस्टमेटिक चेंज, धीरे धीरे बदलाव, ठीक है। तो अब होता क्या है कि सिस्टम आपके कोई भी हो, किसी भी सिस्टम में दो प्रकार के आपके लोग होते हैं। एक वे लोग जिन्हें उस सिस्टम से फायदा हो रहा हो और एक वे लोग जिन्हें उस सिस्टम से घाटा हो रहा हो। तो सिस्टम को चेंज कौन करना चाहेगा? जिसे घाटा हो रहा है, ठीक है। लेकिन जिसे फायदा हो रहा है क्या वो इतनी आसानी से चेंज होने देगा?
नहीं होने देगा। बस इसी दरमियान आपके इन दोनों में होगी हिंसा, वॉयलेंस, क्योंकि जो घाटे में वो चेंज करेंगे और जो फायदे में वो कोशिश करेंगे सिस्टम चेंज ना हो। इसी कारण से क्रांति में हमेशा आपके वॉयलेंस की संभावना बनी रहती है। और अठारह सौ सत्तावन की जो आपके क्रांति हुई उसमें आपके भारी मात्रा में वॉयलेंस हुआ, अंग्रेज भी मारे गए और हिंदुस्तानी भी मारे गए आपके, ठीक है। और फाइनली हम अनसक्सेस हो गए। तो इंडिया के लीडर्स को समझ में आया कि क्रांति से हम व्यवस्था को परिवर्तित नहीं कर सकते और यहाँ भारी मात्रा में आपके वॉयलेंस भी होगा। तो वॉयलेंस से अगर बचना है और हमें धीरे धीरे अपनी मांगों को मनवाना है तो हमें रिवॉल्ट की जगह मूव करना होगा मूवमेंट, यानी कि आपके आंदोलन के ऊपर। तो इधर भारत में तो होगा इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल शुरू, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का आपके उद्देश्य था कि ब्रिटिश शासन से मुक्ति। ब्रिटिश शासन से मुक्ति का मतलब भारतीयों का शासन भारतीयों के हाथ में दिया जाए, ठीक है। तो भारतीयों का शासन भारतीयों के हाथ में कैसे होगा? लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में इंडियन आ जाए, एग्जीक्यूटिव काउंसिल्स में इंडियन आ जाए और गवर्नर जनरल की जगह भी इंडियंस आ जाए और भारत सचिव का जो आपके कंट्रोल है वो समाप्त हो जाए। तो हम भारतीयों का उद्देश्य होगा ये, ठीक है। ब्रिटिश क्राउन भारत पर अब आपके शासन करने आए, ठीक है। ब्रिटिश क्राउन इन भारतीयों को इन काउंसिल्स में क्यों लेके आएँगे? क्योंकि अगर इन भारतीयों को काउंसिल्स में लेके नहीं आए तो फिर ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिश क्राउन के शासन में अंतर ही क्या रहा? ईस्ट इंडिया कंपनी ने तो कभी इंडियंस को लेके नहीं आई थी टॉप पोस्ट पे। तो ब्रिटिश क्राउन को अपना शासन ईस्ट इंडिया कंपनी से अलग दिखाना था, ईस्ट इंडिया कंपनी से बेहतर दिखाना था और ईस्ट इंडिया कंपनी से लिबरल दिखाना था। तो समय के साथ ब्रिटिश क्राउन ने भी धीरे धीरे लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव काउंसिल में भारतीयों की एंट्री क्या करवा दी, शुरू करा दी, ठीक। तो अब आगे के जितने भी एक्ट आपके आएँगे वो आपके सारे के सारे एक्ट इसी घटना से संबंधित होंगे कि किस तरह आपके लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव काउंसिल्स में इंडियंस आए, किस तरह से इन लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव काउंसिल्स को आपके राइट्स मिले भारत पर शासन करने के, ठीक। इससे पहले के जो एक्ट थे वो कंपनी के लिए थे, अब जो एक्ट है वो इंडिया के एडमिनिस्ट्रेशन में, इंडिया की लेजिस्लेटिव में और इंडिया के आपके एग्जीक्यूटिव में रिफॉर्म के लिए है, ठीक है। तो दोनों प्रकार के एक्ट्स में आपके डिफरेंस है ये, ठीक। अठारह सौ अट्ठावन के एक्ट कंपनी को कंट्रोल करते हैं, इससे पहले के जो एक्ट है अठारह सौ अट्ठावन और उसके बाद के एक्ट आपके भारत में प्रशासनिक और शासन में आपके सुधार करते हैं, ठीक है। तो अब हम आपके एक एक करके देखते हैं। तो हमने आपको बताया कि अठारह सौ अट्ठावन में गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया ये बन चुका था, governor general of India and viceroy. इसकी दो काउंसिल थी, legislative council and executive council. Legislative council की मदद से ये लॉ बनाएगा और एग्जीक्यूटिव काउंसिल की मदद से ये लॉ को एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। अब ये जो आपके लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव आपके जो काउंसिल्स हैं, ठीक, अठारह सौ इकसठ से इन दोनों काउंसिल्स का धीरे धीरे आपके किया गया इंडियनाइजेशन, भारतीयकरण, ठीक है। अब इंडियनाइजेशन या भारतीयकरण से आपके तात्पर्य क्या है? इंडियनाइजेशन या भारतीयकरण से आपके तात्पर्य यह है कि इन दोनों काउंसिल्स में आपके इंडियंस की एंट्री धीरे धीरे आपके क्या हो जाएगी, शुरू हो जाएगी।
तो इन दोनों काउंसिल्स में धीरे धीरे आपके इंडियंस की एंट्री शुरू हो जाएगी। तो हम ये देखते हैं कि कैसे कैसे इंडियंस की आपके इनमें एंट्री शुरू होगी, ठीक। तो सबसे पहले जो इंडियंस की एंट्री शुरू होती है वो होती है लेजिस्लेटिव काउंसिल में। 1861 में एक और आपके अधिनियम आता है और इस अधिनियम में आपके ये व्यवस्था की जाती है। क्या व्यवस्था आपके की जाती है कि जब कभी भी governor general of India Bharat के लिए लॉ बनाएगा तो उसमें आपके जो उसकी लेजिस्लेटिव काउंसिल है उसमें वो तीन इंडियन मेंबर्स को आपके क्या करेगा, नॉमिनेट करेगा। यानी गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की ये पावर होगी कि कोई भी तीन भारतीयों को आपके वो चुन के किसमें बिठा दे, लेजिस्लेटिव काउंसिल में, ठीक है। अब इससे क्या होगा, भारतीयों को ये लगेगा कि हमारे भी सदस्य लॉ बनाने में बैठे हैं, ठीक। और गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया तीन ऐसे लोगों को बिठाएगा जिनको अंग्रेजी ना आती हो। उसके पीछे भी रीजन है। उसके पीछे क्या रीजन है कि जब governor general of India Bharat के लिए लॉ बनाएगा तो भारतीय उसका विरोध करेंगे। तो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कहेंगे तीन लोग तुम्हारे भी तो बैठे थे, इन्होंने क्यों कुछ नहीं कहा, लेकिन संयोग से इनने बिठाई ऐसे लोग थे जिन्हें अंग्रेजी नहीं आती थी, ठीक। तो यहाँ अब आपके ऐसे ही थे, एक आपके इसमें इनकी जो इंडियन काउंसिल में जो आपके तीन भारतीय मेंबर थे, इस मेंबर में आपके एक सदस्य हुआ करते थे बनारस के राजा दिग्विजय सिंह। दिग्विजय सिंह को अंग्रेजी नहीं आए। एक ब्रिटिश पत्रकार ने पूछा कि गवर्नर जनरल ऐसे ऊपर करता है तो आप भी हाथ ऊपर कर दे, तो आपको पता भी है क्या कानून बन रहा है? तो वो कहता है हम तो अब ऊपर वो करता है तो हम भी कर देते हैं, हमारी अंग्रेजी समझ में ही नहीं आती। अब उन्होंने इतनी इज्जत दी है, बनारस से बुला के अपने साथ बैठाया, तो इतना तो करना पड़ेगा उनके लिए, ठीक। तो यहाँ मेंबर्स आ भी गए और आते हुए भी उनके बैठने का कोई मतलब नहीं निकला। तो ये किया आपके यहाँ, ठीक है। तो सबसे पहली एंट्री आपके 1861 में आपके इंडियंस की होती है लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में, और इंडियंस का नॉमिनेशन आपके यहाँ होता है शुरू। अब इसके बाद में आगे चलते हैं। अब धीरे धीरे सिस्टम आपके आगे चलता रहा। अठारह में आपके भारत में होता है कांग्रेस का गठन, ठीक। और यहां से फ्रीडम स्ट्रगल की रियल शुरुआत होती है भारत के अंदर। जब कांग्रेस का आपके गठन हुआ तो कांग्रेस ने शुरुआत में ही मांग उठा दी कि शासन और प्रशासन में आपके भारतीयों की भागीदारी को बढ़ावा दिया जाए, अर्थात लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव काउंसिल में आपके ब्रिटिश सरकार इंडियंस की एंट्री कराए, ठीक है। जब कांग्रेस ने आपके ये मांग उठाई तो अब अठारह में आपके ब्रिटिश सरकार लेजिस्लेटिव काउंसिल में अब इंडियन की एंट्री का दूसरा तरीका लाती है, इनडायरेक्ट इलेक्शन, अप्रत्यक्ष निर्वाचन। तो लेजिस्लेटिव काउंसिल में इनडायरेक्ट इलेक्शन कब शुरू होते हैं? अठारह में। फिर इसके बाद में आपके समय और आगे बढ़ता है। अब इस लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए 1909 में शुरू होते हैं डायरेक्ट इलेक्शन, यानी कि लेजिस्लेटिव काउंसिल में आपके अठारह में नॉमिनेशन के द्वारा इंडियंस गए, अठारह में इनडायरेक्ट इलेक्शन से इंडियंस गए, 1909 में डायरेक्ट इलेक्शन शुरू हो गया आपके इंडियंस का, ठीक। और 1919 में जो ये लेजिस्लेटिव काउंसिल थी इसे दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया bicameral system, Lok Sabha and Rajya Sabha. तो लोकसभा और राज्यसभा की जो अवधारणा है वो 1919 में भारत में आपके आ चुकी थी, ठीक है। अब इसके बाद में अगर हम एग्जीक्यूटिव काउंसिल को अगर हम देखें तो एग्जीक्यूटिव काउंसिल में आपके इंडियंस की एंट्री शुरू होती है 1909 में। 1909 में आपके पहले भारतीय थे एसपी सिन्हा। एसपी सिन्हा को आपके एग्जीक्यूटिव काउंसिल का मेंबर बनाया गया। फिर उसके 1919 में आपके तीन इंडियंस शामिल किए गए किसमें, एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, ठीक। फिर 1946 में जब आपके ब्रिटेन के प्रधानमंत्री एटली ने भारत की स्वतंत्रता की घोषणा कर दी, तो इसका मतलब अब क्या है, ब्रिटेन भारत को आजाद करने वाला है और अब भारत के अंदर जो सरकार होगी वो अब भारतीय बनाएंगे। तो यहां क्या होता है कि जब एक का शासन समाप्त हो रहा हो और दूसरी सरकार का शासन आपके लागू होने वाला हो, तो उसके बीच में जो सरकार कार्य करती है उसे कहते हैं हम अंतरिम गवर्नमेंट, अंतरिम सरकार, ठीक है। तो आपके ब्रिटेन पीएम ने आपके ये कहा कि हम भारत को आजाद कर रहे हैं 1948 से पहले, अब भारत का शासन भारत के संविधान के नियमों के अनुसार चलेगा और भारत के संविधान के अनुसार ही अब भारत में आगे इलेक्शन होंगे और सरकार का गठन होगा। और इस बीच की अवधि में जो सरकार कार्य करेगी उस सरकार को हम कहेंगे अंतरिम सरकार, और इस अंतरिम सरकार के सभी सदस्य होंगे भारतीय, ठीक। इस तरह से आपके डेवलपमेंट होगा, ठीक है। अब हर एक्ट में हम देखते हैं कि किस एक्ट में आपके लेजिस्लेटिव में क्या सुधार किए गए, एग्जीक्यूटिव में क्या सुधार किए गए और इनको क्या पावर्स दी गई। तो आगे के सारे के सारे एक्ट जो हैं आपके वो सारे इन्हीं सुधारों से आपके क्या हैं, संबंधित। ये अभी आगे बताएंगे, अभी आ रहा है अभी एक्ट, ठीक। ये तो अभी क्या बताया, ये तो ट्रेलर बताया है, पिक्चर अब इसके आगे आएगी। ये तो आपको बताया कि ऐसा होने वाला है, ठीक है। मतलब ये बताया कि बंबई लेके चल रहे हैं, बंबई घुमाएंगे अब थोड़ी देर बाद, ठीक है। अब आते हैं हम इससे आगे, ठीक। तो समझना, तो 1861 में आपके एक्ट आता है कौन सा, गवर इंडियन काउंसिल एक्ट 1861, भारतीय परिषद अधिनियम 1861। अब इस भारतीय परिषद अधिनियम 1861 में आपके बेसिकली क्या-क्या आपके चेंज या रिफॉर्म किए गए, ठीक। तो सबसे पहले आपके क्या रिफॉर्म किया गया, गवर्नर जनरल की जो आपके लेजिस्लेटिव काउंसिल थी, ठीक, उसमें तीन भारतीय सदस्यों की आपके मनोनयन या नॉमिनेशन का प्रावधान किया गया। नॉमिनेशन का मतलब ये जो गवर्नर जनरल है ये जिन तीन भारतीयों को चाहेगा उसको इनमें बिठा लेगा, ठीक। नॉमिनेशन मतलब उसकी इच्छा के ऊपर डिपेंड करेगा कि किन तीन भारतीयों की इसमें एंट्री करानी है, ठीक। इसके बाद आपके दूसरा क्या प्रावधान किया गया, 1861 के इस एक्ट से आपके डिसेंट्रलाइजेशन यानी कि विकेंद्रीकरण की आपके शुरुआत की जाती है। अब डिसेंट्रलाइजेशन यानी कि विकेंद्रीकरण से अब आपके तात्पर्य क्या है? डिसेंट्रलाइजेशन यानी कि विकेंद्रीकरण से आपके तात्पर्य यह है कि ये सेंटर में आपके केंद्र में कौन बैठा है? Governor general of India, governor general of India ये बैठा हुआ है, ठीक। ऐसा कैसे हो सकता है नहीं दिख रहा? सुनाई दे रहा है? नीचे नहीं दिख रहा तो फिर लाइट जलने दो, लाइट क्यों बंद कर दी है? समझना। 1861 में आपके किया क्या गया, 1861, 1833 का जो आपके एक्ट आया था, उस 1833 के एक्ट में आपके समस्त शक्तियां किसमें निहित कर दी गई थी? गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया में, ठीक है। यानी कि 1833 के एक्ट के द्वारा सेंट्रलाइजेशन यानी केंद्रीकरण की व्यवस्था को बढ़ावा दिया गया। 1861 में इस व्यवस्था में थोड़ा सा परिवर्तन किया गया और 1861 में आपके इस गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया ने कुछ शक्तियां आपके ट्रांसफर कर दी, किसको? प्रोविंस यानी कि प्रांत में आपके कौन बैठता है? गवर्नर। यानी कि गवर्नर को आपके कुछ मामलों में निर्णय लेने की शक्ति दे दी। तो ये प्रक्रिया आपके अब क्या कहलाएगी? डिसेंट्रलाइजेशन यानी कि आपके विकेंद्रीकरण, ठीक। 1833 में केंद्रीकरण था और 1861 में आके अब डिसेंट्रलाइजेशन यानी कि विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया शुरू कर दी, ठीक है। अब इसमें अगला कंसेप्ट आपके क्या था 1861 में, यहां आपके डिसेंट्रलाइजेशन स्टार्ट हुआ, अर्थात प्रोविंस के गवर्नर को भी आपके कुछ मामलों में निर्णय लेने की आपके शक्ति प्रदान कर दी गई, ठीक है। अब यहां याद रखना कि 1861 में आपके एक सिस्टम और शुरू किया गया, portfolio system introduce. Portfolio system यानी कि विभागीकरण की व्यवस्था। अब इस विभागीकरण की व्यवस्था में आपके क्या किया गया कि यहां governor general of India, governor general of India 1861 से पहले सारे कार्य गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया अपने पास में रखता था। 1861 में आपके अब किया क्या गया आपके कि गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया से कहा गया कि सारे कार्य आप अपने पास में रखे हो तो आपको वर्कलोड ज्यादा है, इस वर्कलोड को आप कम करो, ठीक।
जैसे कि आप होम मिनिस्ट्री किसी को दे दो, ठीक, फाइनेंस मिनिस्ट्री किसी को दे दो, डिफेंस किसी को दे दो, जिससे क्या होगा कि आपका वर्कलोड कम हो जाएगा। ठीक है, तो एलोकेशन ऑफ पोर्टफोलियो यानी विभागीकरण व्यवस्था की जो शुरुआत आपके होती है ये होती है 1861 यानी 1861 में। ठीक है, तो 1861 में आपके ठीक इस अधिनियम के द्वारा और क्या हुआ, एलोकेशन ऑफ पोर्टफोलियो। ठीक, तो विभागीकरण क्लियर हुआ। तो प्रेजेंट में भी आपके यही व्यवस्था है। सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर ओथ लेता है, फिर prime minister allocation of portfolio करता है कि किसे होम मिनिस्टर बनाना है, किसे डिफेंस मिनिस्टर बनाना है, किसे आपके फाइनेंस मिनिस्टर बनाना है, किसे रेलवे मिनिस्टर बनाना है। तो विभागों का बंटवारा करना ये सिस्टम कहलाता है एलोकेशन ऑफ पोर्टफोलियो। और ये सिस्टम शुरू कब हुआ आपके 1861 से। ठीक, अब आते हैं इसके बाद आगे। इस एक्ट में गवर्नर जनरल को वीटो लेने और ऑर्डिनेंस इशू करने का आपके अधिकार दिया गया। ठीक, तो अब हम ये समझें आपके कि ये वीटो क्या होता है और ऑर्डिनेंस क्या होता है, तो समझते हैं। तो सबसे पहले प्रेजेंट में अगर हम आपके देखें तो किसी भी एक्ट को अगर बनाना है तो कोई एक्ट बनता कैसे है, एक्ट बनाने की अथॉरिटी किसे होती है, पार्लियामेंट। भारत में पार्लियामेंट का जो गठन होता है वो लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट को मिला के होता है। पार्लियामेंट के तीन पार्ट होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट। ठीक है, कोई भी एक्ट अगर आपके बनता है तो सबसे पहले लाया जाता है बिल यानी कि विधेयक। अब बिल का मतलब क्या होता है, जिस मुद्दे पे आपको एक्ट बनाना है उसको एक कागज पे सारे पॉइंट लिख लिए, उसी कागज को हम कहते हैं बिल। अब ये कागज पहले आया लोकसभा में, लोकसभा ने इसको पास कर दिया, मतलब इस पर साइन कर दिए, इसका मतलब लोकसभा सहमत है। फिर ये कागज जाएगा राज्यसभा में, राज्यसभा ने भी उस पर साइन कर दिए, मतलब राज्यसभा भी सहमत है। अब ये जाएगा प्रेसिडेंट के पास। अब प्रेसिडेंट भी अगर इस पर साइन कर दे तो ये बन जाएगा, ऐसा भी तो हो सकता है प्रेसिडेंट साइन, तो यही कहलाएगा वीटो। और ये वीटो लेने की पावर सबसे पहले दी गई 1861 में। ठीक, यानी कि 1861 में व्यवस्था क्या थी, यह है लेजिस्लेटिव काउंसिल। लेजिस्लेटिव काउंसिल ने किसी बिल को पास कर दिया। अब यहां दो कंसेप्ट आपके हो सकते हैं कि governor general of India president की जगह ये था, हो सकता है इस पर साइन कर दे तो ये बन गया, हो सकता है साइन ना करे तो ये हो गया वीटो। ठीक है, तो वीटो पावर का मतलब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया किसी बिल पे आपके साइन करने से आपके क्या कर दे, मना कर दे, ये कहलाता है आपके वीटो। ठीक है, अब इसके बाद में नेक्स्ट अगला कंसेप्ट समझना। अगला कंसेप्ट अब हम आपके आगे देखते हैं, ऑर्डिनेंस यानी कि आपके अध्यादेश। ऑर्डिनेंस यानी कि आपके अध्यादेश। तो अब अध्यादेश क्या होता है समझना।
अब देखना भारत में आपके कानून बनाने का तरीका क्या है। किसी भी बिल को सबसे पहले लोकसभा में लाया जाता है, इसके बाद आपके राज्यसभा में लाया जाता है, फिर ये प्रेसिडेंट के पास जाता है, प्रेसिडेंट इस पर साइन करता है और ये बन जाता है परमानेंट एक्ट। ये प्रोविजन आपके हुए। अब नेक्स्ट आगे समझना, ऐसा भी तो हो सकता है कि आपके लोकसभा और राज्यसभा सत्र यानी कि सेशन में ना हो, सेशन का मतलब इनकी मीटिंग ना चल रही हो। अगर किसी समय लोकसभा या राज्यसभा की मीटिंग ना चल रही हो और ऐसी स्थिति में देश में किसी मुद्दे पर कानून बनाना हो जाए जरूरी, और जब तक आपके इनकी मीटिंग नहीं चल रही तो बिल पास होगा नहीं इनसे, ठीक, और कानून बनाना क्या हो जाए, जरूरी हो जाए। तो ऐसी स्थिति में आपके जब देश में लोकसभा या राज्यसभा या दोनों में से किसी एक हाउस की मीटिंग ना चल रही हो और देश में आपके अगर कानून बनाना आपके जरूरी हो जाए तो क्या किया जाएगा, ऐसी स्थिति से निपटने के लिए प्रेसिडेंट को आपके पावर दी जाएगी ऑर्डिनेंस इशू करने की। ऑर्डिनेंस यानी कि अध्यादेश। अध्यादेश का जो आपके अर्थ होता है वो होता है टेम्परेरी एक्ट, यानी कि अस्थायी कानून। टेम्परेरी एक्ट यानी कि अस्थायी कानून, ठीक है। अब यहां क्या होगा कि प्रेसिडेंट ने आपके अगर ऑर्डिनेंस को इशू कर दिया तो इसका मतलब उसने एक अस्थायी कानून बना दिया। इस अस्थायी कानून का प्रभाव सिर्फ तब तक रहेगा जब तक आपके ये दोनों हाउस सेशन में, जिस दिन आपके ये दोनों हाउस सेशन में आपके आ जाएंगे, ये ऑर्डिनेंस आपके यहां आएगा और पूरी उसी प्रक्रिया से पास होगा जैसे कि बिल पास होता है, ठीक है। तो ये इसकी आपकी वैलिडिटी कब तक होती है, जब दोनों हाउस सेशन में आ गए तो सेशन में आने के छह वीक के अंदर अगर ये ऑर्डिनेंस आपके पार्लियामेंट ने पास कर दिया तो, तो ये परमानेंट एक्ट द्वारा बन जाएगा, और अगर नहीं किया तो ये निरस्त हो जाएगा, ठीक। तो यहां आपके ऑर्डिनेंस से तात्पर्य क्या हुआ, जब कभी भी आपके पार्लियामेंट के दोनों में से कोई भी एक हाउस सेशन में ना हो और देश में किसी मुद्दे पर कानून बनाना जरूरी हो जाए तो प्रेसिडेंट टेम्परेरी एक्ट बना सकता है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट इसके लिए क्या इश्यू करेगा, ऑर्डिनेंस यानी कि अध्यादेश, ठीक है। अध्यादेश का प्रभाव बिल्कुल कानून की तरह रहेगा, लेकिन ये एक टेम्परेरी कानून, इसकी वैलिडिटी सिर्फ तब तक है जब तक आपके पार्लियामेंट सेशन में आने के सिक्स वीक के अंदर इसे पास ना कर दे। अगर ना करे तो कैंसिल, और कर दे तो परमानेंट एक्ट, ठीक है। तो ठीक यही प्रक्रिया आपके अगर हम आपके देखें तो पार्लियामेंट की जगह थी लेजिस्लेटिव काउंसिल और प्रेसिडेंट की जगह था गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। किसी समय ऐसा भी तो हो सकता है कि लेजिस्लेटिव काउंसिल के सारे सदस्य मीटिंग में ना हो और गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को कोई लॉ बनाना क्या हो जाए, जरूरी हो जाए, तो governor general of India issue कर सकता था ऑर्डिनेंस। तो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को ऑर्डिनेंस इशू करने और वीटो लेने की पावर दी गई 1860 में। ये यहाँ तक देखा, ठीक है। अब आते हैं हम इससे आगे। हाँ जी, हाँ नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, सही बात है। वीटो का मतलब लागू कैसे होगा, मना ही कर दिया ना वो तो, ठीक है। किस वीटो पावर की, एक मिनट, किसकी, ऑर्डिनेंस की या वीटो की? वीटो का मतलब वो कानून लागू हो गई नहीं, कानून बना ही कहाँ जो लागू होगा। ऑर्डिनेंस की वैल्यू तो ठीक वही होगी जो एक्ट की होती है, ठीक। पार्लियामेंट से पास था ये तो, पार्लियामेंट ने बिल पास किया, बिल पास किया यानी कि एक्ट बन गया, ठीक है। जब कहीं भी आपके एक्ट बना है तो वहां आपके एक्ट बकायदा लिखा होगा, ठीक। अब दूसरी बार पार्लियामेंट ने उस एक्ट को क्या कर दिया, वापस ले लिया, विड्रॉ कर लिया दोनों हाउस से, तो इसका मतलब ये एक्ट क्या हो गया, निरस्त हो गया, ठीक। अब आपके किसान कह रहे हैं कि अब एमएसपी लाओ, ऐसा लाओ, वैसा लाओ, व्यवहार में संभव है ये एमएसपी लाओ, ठीक। एक आध दो चार पांच प्रोडक्ट पे आ सकती है, सारे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट पे अगर एमएसपी ले आए, अब दूध वाले कहेंगे एक सौ बीस रुपए किलो बेचेंगे हम दूध, जनता खरीद लेगी? नहीं खरीदेगी, चाय पीना और बंद कर देगी, दूध तो पहले से ही बंद हो चुका है, ठीक है। अब चाय पीना भी आपके बंद कर देगी, तो फिर अब एमएसपी का ये है कि अगर किसानों का दूध बच गया, अब सरकार बाध्य हो जाएगी खरीदने, अगर कोई नहीं खरीद रहा है तो सरकार बाध्य है। अब सरकार 120 लीटर पे उसे खरीद के करेगी क्या, पैसा कहाँ से लाएगी सरकार इतना? तो ये एक बेतुकी प्रकार की मांग है, इस मांग का आपके कोई दूर दूर तक अर्थ नहीं है, जो व्यवहार में संभव हो ही नहीं सकता, ठीक। यानी कि अगर एक्ट अगर खराब थे, ये तो परिणाम खैर एक साल में समझ में आएगा किसानों को कितने खराब थे कितने सही। ये दलालों के लिए जरूर खराब थे, किसानों के लिए खराब नहीं थे ये एक्ट, किसानों के लिए अच्छे थे। लेकिन अब अपन ब्रोकर बोलते हैं ना, ठीक, तो ब्रोकर्स के लिए ये उनके लिए खराब थे जो आपके सड़ा गला माल उठा के कहीं भी बेच देते थे, क्योंकि एमएसपी पे जा रहा था सीधा, ठीक है। तो यहाँ आपके ये तो भविष्य में पता चलेगा। अब इसके बाद में नेक्स्ट आगे आते हैं, तो ये यहाँ तक क्लियर हुआ। अब अगला सिस्टम, यहाँ तक के नोट्स मिल गए थे आपको, टेलीग्राम पे सारे नोट्स डाल रखे थे यहाँ तक के। इससे पहले की क्लासेस की जो वीडियोस हैं वो एप्लीकेशन पे भी पड़ी हुई हैं आपकी, ठीक है, और youtube के ऊपर भी।
ये तो अब आपके ऊपर डिपेंड करता है, लिखना चाहो तो लिख सकते हो, नहीं हम तो लिख ही रहे हैं, अब आप लिखोगे आपके ऊपर डिपेंड करता है।
लिखने का प्रयास वही लोग करना जिनकी स्पीड फास्ट हो, नहीं तो लिखने से भी जाओ और समझने से भी जाओ। तो अब हम आपके यहाँ देखते क्या हैं। हाँ बिल्कुल मिलेगा। <laughs> ठीक, तो नेक्स्ट, तो इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 इस व्यवस्था में आपके क्या किया गया? कांग्रेस का आपके गठन हो चुका था, ठीक है, राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन की शुरुआत आपके एक तरीके से हो चुकी थी। कांग्रेस ने आपके आते ही डिमांड शुरू की कि शासन और प्रशासन में भारतीयों की भागीदारी को बढ़ाया जाए, यानी कि लेजिस्लेटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव काउंसिल में आपके इंडियंस की एंट्री क्या हो, शुरू हो। ये कांग्रेस ने आते ही शुरुआती मांग की। अब अठारह में कांग्रेस आई, पाँच सात साल से मांग कर रही थी कांग्रेस। तो अब ब्रिटिश सरकार ने आपके क्या किया कि अब अगर भारतीयों की भागीदारी को लेजिस्लेटिव काउंसिल में आपके बढ़ाना है तो करना क्या होगा? करना आपके ये होगा, सीटें भी तो बढ़ानी पड़ेंगी, बिठाएँगे कहाँ? मान लिया कि लेजिस्लेटिव काउंसिल में बीस सीटें, वो तो पहले से ही फुल है, लेकिन अगर और भारतीय लाने हैं तो सबसे पहले सीटों की संख्या को, तो इस एक्ट में सबसे पहले जो काम किया गया वो क्या किया गया, इसके आकार को बढ़ाया गया, साइज। साइज का मतलब नंबर ऑफ सीट्स, सीट्स की संख्या बढ़ाई गई जिससे भारतीयों को ला सके, ठीक है। दूसरा अब आपके हम देखें ईस्ट इंडिया कंपनी ने कभी भारतीयों को कोई अधिकार नहीं दिए, ठीक है। अब जब कांग्रेस आपके आई तो कांग्रेस आपके ब्रिटिश सरकार से ये कहती है आते ही सबसे पहले अधिकारों की मांग आपके क्या करेगी, कांग्रेस करेगी, ठीक है। कांग्रेस आपके आते ही कहेगी कि भारतीयों को कुछ अधिकार अधिकार तो दे दो, और भारतीयों को नहीं दे रहे हो तो कम से कम इस लेजिस्लेटिव काउंसिल में बैठने वालों को तो दे दो कि ये तो पूछ सकें कुछ, क्योंकि अठारह सौ बानवे से पहले तो जो भारतीय बैठ रहे थे उन्हें ये भी पूछने का अधिकार नहीं था गवर्नर जनरल से कि ये काम कर क्यों रहे हो आप, ये काम तो भारतीयों के लिए सही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ जब कांग्रेस ने राइट से अधिकारों की आपकी मांग करना शुरू की तो ब्रिटिश पार्लियामेंट क्या कहती है, ठीक है अब हम भारतीयों को तो नहीं दे पाएंगे अभी अधिकार, लेकिन उन भारतीयों को दे देते हैं जो लेजिस्लेटिव काउंसिल में बैठ रहे हैं, ठीक है। तो यहां क्या किया गया कि यहां आपके सिर्फ साइज यानी कि नंबर ऑफ सीट्स ही नहीं बढ़ाई गई, लेजिस्लेटिव काउंसिल के फंक्शंस कार्य भी बढ़ाए गए, ठीक है। लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो मेंबर थे अब वो गवर्नर जनरल से क्वेश्चन पूछ सकते थे, पहले क्वेश्चन पूछने का अधिकार नहीं था। लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर भारत के ऊपर बनने वाले बजट पर डिस्कशन कर सकते थे कि गवर्नर जनरल इस पर कितना पैसा क्यों खर्च कर रहे हैं, ये भारत के फेवर में है या नहीं है। उस बजट को पास होने से रोक तो नहीं सकते थे, लेकिन डिस्कशन कर सकते थे। तो एक तरीके से देखें तो लेजिस्लेटिव काउंसिल में न सिर्फ सीटों की संख्या ही बढ़ाई गई, बल्कि लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो भारतीय बैठ रहे हैं उन्हें क्वेश्चन पूछने का अधिकार दे दिया गया, ठीक है, और बजट पर डिस्कस करने का अधिकार दे दिया। यानी कि अब आपके लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर डिस्कशन यानी कि बहस शुरू होना स्टार्ट हो गई। जो बहस प्रेजेंट में होती है ना, कोई बिल आता है, तो ये इस समय तक आपके शुरू हो चुकी, ठीक है, यहां से सुधार हुआ। अब इसके बाद में आपके क्या किया गया, अब लेजिस्लेटिव काउंसिल में ये कह दिया गया कि सीटों की संख्या आपके बढ़ा दी गई। तो अब क्वेश्चन ये आया कि ये सीटें भरी कैसे जाएंगी, क्योंकि नॉमिनेशन की सीटें तो सीमित थी, ठीक, तो भरी कैसे जाएंगी, तो इनका तरीका भी आएगा, ठीक है। अगर भारतीयों के लिए सीटों की संख्या बढ़ाई गई है तो ये भारतीय कैसे आएंगे, क्या सबका नॉमिनेशन कर लिया जाएगा? तो इसमें भी व्यवस्था गड़बड़ है। सबका नॉमिनेशन करेंगे तो ये ब्रिटिश सरकार उन्हीं का नॉमिनेशन करेगी जो इनके फेवर में बोलेंगे। तो यहाँ अगर नॉमिनेशन ट्रांसपेरेंट करना है तो हमें इलेक्शन को लाना होगा। तो यहां शुरुआत होगी इनडायरेक्ट इलेक्शन की, ठीक, अप्रत्यक्ष निर्वाचन। अब इस अप्रत्यक्ष निर्वाचन को अब हम देखें कि किस तरह से आपके अप्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा आपके भारतीय आएंगे। अब देखो, अप्रत्यक्ष निर्वाचन को समझने से पहले पहला पॉइंट आप ये समझ लो कि डायरेक्ट और इनडायरेक्ट आपके इलेक्शन होता क्या है। ये है आपके लेजिस्लेटिव असेंबली प्रेजेंट में। लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि क्या बोलते हैं हम, विधान सभा। विधानसभा के सदस्य को क्या बोलते हैं, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव विधायक, ठीक है। और ये है आपके राज्यसभा, राज्य सभा। तो पहले तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इलेक्शन का आप डिफरेंशिएशन समझ लो कि ये होता क्या है, ठीक। अब देखना, जब एमएलए का चुनाव होता है तो एमएलए के चुनाव को आपके वोट कौन देता है? जनता, पब्लिक, ठीक। तो यहाँ आपके जो पब्लिक है वो आपके क्या करती है? डायरेक्ट वोट देती है किसको? एमएलए के इलेक्शन में, ठीक। तो जब जनता डायरेक्ट वोट दे अपने प्रतिनिधि को चुनने के लिए तो ये इलेक्शन आपके कहलाता है डायरेक्ट इलेक्शन, ठीक है। अब यहाँ क्या होता है कि जब राज्यसभा का इलेक्शन होता है, यानी कि राज्यसभा के एमपी का, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट राज्यसभा। अब राज्यसभा के इलेक्शन में जनता डायरेक्ट वोट देती है? नहीं देती। तो यहाँ जनता तो वोट नहीं देती, लेकिन ये एमएलए वोट देते हैं, ठीक। तो जब जनता डायरेक्ट वोट ना दे, जनता के चुने गए प्रतिनिधि वोट दें, तो ये इलेक्शन कहलाता है इनडायरेक्ट इलेक्शन। तो पहले तो ये क्लियर हुआ डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट इलेक्शन, ठीक है। तो डायरेक्ट इलेक्शन मतलब जब जनता स्वयं अपना प्रतिनिधि चुने, जैसे कि एमएलए, लोकसभा एमपी, जनता वोट देती है, ठीक है। इनडायरेक्ट इलेक्शन का मतलब जनता स्वयं वोट ना दे, जैसे कि Rajya Sabha MP, president, vice president, जनता वोट नहीं देती, ठीक है। इनको कौन वोट देता है? जनता ने जिन प्रतिनिधियों को चुना है वो वोट देते हैं। तो इनडायरेक्ट इलेक्शन का अर्थ क्लियर हुआ, यानी कि उस लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो मेंबर आ रहे हैं वो डायरेक्ट जनता ने नहीं चुने हैं, जनता ने किन्हीं और प्रतिनिधियों को चुना था और उन प्रतिनिधियों ने उनको चुना है, ठीक है। तो अब आपके हम देखें तो उस समय की आपकी व्यवस्था में दो आपके काउंसिल होंगी, एक होगी central legislative council, central legislative council, केंद्रीय विधान परिषद, सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल, केंद्रीय विधायी परिषद, और दूसरी आपके होगी provincial legislative council, provincial legislative council. Provincial legislative council का मतलब प्रांतीय विधायी परिषद, प्रांतीय विधायी परिषद, ठीक। तो ये तो आपको समझ में आ गया। सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल है तो ये कहाँ होगी, ये किसको सलाह देगी? सेंटर में कौन बैठ रहा था उस समय?
ठीक, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल है तो ये कहाँ होगी? और प्रोविंस में आपके कौन बैठता था? गवर्नर। ठीक है, अब यहाँ सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल, अब इसके मेंबर आपके कहाँ से चुन के आते थे? अब देखना इसमें जो आपके इनडायरेक्ट इलेक्शन है वो कैसे है। तो central legislative council and provincial legislative council, ठीक है। तो सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल किसको एडवाइस देती थी? गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को, ठीक है। और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल गवर्नर को, ठीक है। अब कैसे चुन के आते थे? सबसे पहले आते हैं हम प्रांतों में।
प्रांतों में उस समय आपके होता क्या था, ठीक है, प्रांतों के अंदर आपके यूनिवर्सिटी विश्वविद्यालय आ चुके थे भारत में, ठीक है। इन यूनिवर्सिटी बोर्ड के मेंबर्स होते हैं, विश्वविद्यालय बोर्ड के मेंबर, डिस्ट्रिक्ट बोर्ड जिला बोर्ड आ चुके थे और म्यूनिसिपैलिटी नगर पालिकाएं, रिपन प्रस्ताव आ चुका था उस समय तक, तो नगर पालिकाएं भी आ चुकी थी। तो इन सबके सदस्यों को चुनती थी कौन? पीपल यानी कि जनता। तो ये कौन सा इलेक्शन हो गया? ये चुनते थे किसके? प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के सदस्यों को। तो ये इलेक्शन, ठीक है। अब सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में कहां से आते थे? सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली को चुनती थी कौन? प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल और Bengal chamber of Bengal chamber of commerce का मतलब बंगाल के जो व्यापारी हैं उनका समूह, ठीक। तो इस तरह से आपके मेंबर आते थे सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में। यहां कहीं से कहीं तक आपके पब्लिक डायरेक्ट वोट नहीं दे रही, तो इसका मतलब लेजिस्लेटिव काउंसिल जो थी उनमें इनडायरेक्ट इलेक्शन की व्यवस्था की गई, ठीक है। क्लियर हुआ ये पॉइंट? अब आते हैं हम इसके बाद आगे। तो ये देखा आपने अठारह सौ बानवे का आपके अधिनियम। अब अठारह सौ बानवे के बाद आपके अगला एक्ट कौन सा है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909, भारत शासन अधिनियम 1909, इसी को हम कहते हैं मार्ले मिंटो रिफॉर्म, यानी मार्ले मिंटो सुधार। अब हम आपके ये देखते हैं कि ये जो आपके मार्ले मिंटो रिफॉर्म आपके इंडिया में आया था, ये किन परिस्थितियों में आपके भारत में आया था, ऐसी क्या परिस्थितियां उस समय आपके भारत के अंदर चल रही थी और इन परिस्थितियों में आपके किस प्रकार के कानूनों की आपके जरूरत इनको पड़ी या किस प्रकार के सुधारों की जरूरत इनको पड़ी, ठीक है। तो अब मार्ले मिंटो रिफॉर्म को समझने से पहले अब हम चलेंगे थोड़ा सा बैकग्राउंड में, ठीक। अब बैकग्राउंड में आपके सबसे पहले एक कहानी सुनते हैं, उसके बाद मार्ले मिंटो रिफॉर्म समझ में आएगा। यह है आपके कौन सा देश? इंडिया तो लिखा ही नहीं है हमने, ब्रिटेन या यूके। यह है आपके कौन सा देश? कहां लिखा है? नेक्स्ट, इंडिया, ठीक। अब ब्रिटेन का जो आपके शासन था वो किसके ऊपर था? इंडिया के ऊपर, ठीक है। अब ब्रिटेन का शासन इंडिया के ऊपर था तो ब्रिटेन हमेशा क्या चाहेगा या यूके क्या चाहेगा? इंडिया के ऊपर हमेशा उसका शासन बना रहे, वो क्या छोड़ना चाहेगा आपके इंडिया के ऊपर से शासन? और इंडिया क्या चाहेगा? इस शासन को जल्दी से जल्दी समाप्त किया जाए, ठीक है। तो अब हम आपके आगे देखें, ब्रिटेन चाहेगा कि इंडिया के ऊपर आपके ये शासन हमेशा क्या हो? कायम रहे, ठीक, अंधेरा हमेशा कायम रहे।
तो अगर ब्रिटेन को इंडिया के ऊपर इस शासन को हमेशा बनाए रखना है तो ब्रिटेन के पास भी कुछ विकल्प होंगे, ठीक है। और इंडिया को इस शासन को हटाना है तो इंडिया के पास भी कुछ विकल्प होंगे। दोनों अपने अपने विकल्पों का क्या करेंगे, प्रयोग करेंगे, और यही होगा राष्ट्रीय आंदोलन। राष्ट्रीय आंदोलन में ये अपने विकल्प लाएंगे और इंडियंस अपने विकल्प लाएंगे, जिसके विकल्प सक्सेस हो जाएंगे वो सक्सेस हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले अब हम आपके आते हैं, ये देखते हैं कि ब्रिटेन किन विकल्पों का आपके इस्तेमाल कर रहा था। अगर ब्रिटेन ने भारत के ऊपर या किसी अन्य देश के ऊपर अगर शासन की स्थापना की है तो इसने कुछ तो विकल्प अपनाए होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपके अगर ब्रिटेन का शासन इंडिया के ऊपर है तो ये ब्रिटेन की साम्राज्यवाद की नीति का आपके एक विस्तार है। किसकी नीति का? साम्राज्यवाद। सरल शब्दों में समझें, साम्राज्यवाद का मतलब साम्राज्य का विस्तार, ठीक, यानी अपने क्षेत्र का विस्तार। अब अगर अपने क्षेत्र का विस्तार करना है किसी राजा को तो सबसे पहली चीज क्या होती है, कैसे विस्तार करेगा? जैसे कि आपके इंग्लैंड के राजा होंगे कि भारत आए होंगे मुगल दरबार में, कहा होगा भाई साहब अपना साम्राज्य दे दो हमको, और दे ही दिया होगा जैसे मुगल दरबार ने। कोई राजा देगा ऐसे साम्राज्य? तो सबसे पहली चीज होती है पावर, ठीक। यानी कि अगर ब्रिटेन को अपने साम्राज्य का विस्तार अगर इंडिया के ऊपर करना है तो जो सबसे पहली नीड है वो है पावर, ठीक। तो पावर का मतलब इसको मजबूत करना पड़ेगा सबसे पहले अपनी आर्मी। तो सबसे पहले ब्रिटेन जब भी साम्राज्यवाद की नीति में आगे बढ़ेगा, ठीक, तो इस साम्राज्यवादी प्रक्रिया में सबसे पहली चीज आती है पावर। तो ब्रिटेन अपनी पावर को असीमित बढ़ाएगा, अपनी आर्मी को असीमित बढ़ाएगा, ठीक है, अपने पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन को आपके असीमित बढ़ाएगा। अब इस पावर से आपके होगा क्या? इसी पावर की दम पे देखते ही देखते ब्रिटेन ने भारत के 60% क्षेत्र को जीत लिया। यही हुआ था ना, इस पावर की दम पे ही तो 60% राजाओं को जीता गया था, 40% आपके प्रिंसली स्टेट, ठीक है, जीत लिया आपके ब्रिटेन ने, ठीक। पावर की दम पे आपके राजाओं से युद्ध किए और उनके शासन को जीत लिया। वर्ल्ड के अन्य देशों में भी किया होगा इन्होंने ऐसा, ठीक है। <coughs> अब पावर की दम पे इन्होंने राजाओं को तो हरा दिया और वहां शासन की स्थापना कर ली, लेकिन अगर किसी क्षेत्र पर लंबे समय तक आपको शासन करना है तो उसकी एक शर्त होती है, और वो शर्त आपके ये होती है कि वहां की जनता आपके शासन को स्वीकार कर ले। अदरवाइज अगर जनता ने शासन को स्वीकार नहीं किया और अगर जनता विद्रोह पे उतर आई ठीक, तो जनता को कोई भी शासक दबा नहीं सकता। विश्व में जितनी भी क्रांति, अगर जनता सच में सड़कों पर उतर आई तो फिर जनता को संभालना मुश्किल है। ठीक है, और जनता तभी तक किसी के शासन को आपके एक्सेप्ट करेगी जब तक वो उसके शासन से सेटिस्फाई है। जिस दिन जनता असंतुष्ट हुई वो सड़कों पर उतरेगी और सड़कों पर उतरने के बाद वो कभी भी शासन परिवर्तन कर सकती है। सिर्फ लोकतंत्र ही नहीं, जनता तो अगर राजतंत्र में भी सड़क पर उतर आए एक साथ पूरी, तो जनता तो राजतंत्र में भी तख्ता पलट कर सकती है। ठीक है, और ये बात आपके ब्रिटिशर्स बहुत अच्छी तरीके से जानते थे। ठीक है, तो यहाँ आपके ब्रिटिशर्स ने पावर की दम पे शासन को आपके क्या कर लिया, जीत लिया। तो ब्रिटिशर्स को यह पता था कि इन्होंने ताकत की दम पे भारत के राजाओं को तो जीत लिया है, लेकिन अगर लंबे समय तक शासन करना है तो हमें जनता को यकीन दिलाना पड़ेगा कि हम ब्रिटिशर्स का शासन भारतीय राजाओं के शासन से बेहतर है। ठीक, यानी कि आपके नरेंद्र मोदी को यह यकीन दिलाना पड़ेगा देश की जनता को कि हमारा शासन कांग्रेस से बेहतर है, तो ही इलेक्शन निकलेगा, नहीं तो नहीं निकलेगा। ठीक, तो यहाँ आपके ये सिस्टम हुआ। तो अब आपके क्या होगा कि ब्रिटिश सरकार आपके चाहेगी कि उनका शासन भारत के ऊपर लंबे समय तक बना रहे या हमेशा बना रहे, तो सिर्फ ताकत से काम नहीं चलेगा, क्योंकि जनता अगर आपके विद्रोह पर उतर आई तो ये ताकत किसी काम में नहीं आएगी। और ताकत थी कितनी, सवा लाख। सवा लाख से आप राजा को जीत सकते हो, जनता को नहीं जीत सकते। ठीक है, तो अब आपके दूसरी चीज, अब जनता आपके शासन को स्वीकार करे तो उसके लिए आपके, आपको जनता के लिए करना पड़ेगा कुछ वेलफेयर एक्टिविटीज, कल्याणकारी काम या कल्याणकारी गतिविधियाँ। जनता को दिखाना पड़ेगा कि हम आपके ये जो शासन कर रहे हैं वो आपकी बेहतरी के लिए कर रहे हैं। करनी होंगी कुछ वेलफेयर एक्टिविटीज। तो अब जैसे ही आपके ब्रिटिशर्स भारत में आपके आए, ब्रिटिशर्स ने भारत में आते ही आपके कई प्रकार की वेलफेयर एक्टिविटीज को आपके क्या किया, शुरू किया। जैसे कि भारत में इन्होंने प्रसार किया एजुकेशन, भारत में आपके ये लेके आए रेलवे, भारत में इन्होंने डेवलप किया इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, भारत में आपके ये लेके आए बेहतर जुडिशरी, भारत में आपके लेके आए लॉ एंड ऑर्डर, ठीक है, और भारत में आपके इन्होंने आते ही किए कई प्रकार के सोशल रिफॉर्म। अब कई प्रकार के सोशल रिफॉर्म जो भारत में आपके पहले से चले आ रहे थे, जैसे इन्होंने दास प्रथा को समाप्त किया, स्लेव सिस्टम, दास प्रथा को क्या किया, समाप्त किया। जैसे इन्होंने सती प्रथा को समाप्त किया जो भारतीय समाज में आपके कमी थी।
ठीक, जैसे इन्होंने विधवा पुनर्विवाह को लागू किया, विडो रीमैरिज, विधवा पुनर्विवाह, कई प्रकार के आपके सामाजिक सुधार इन्होंने आपके किए। ठीक है, और इन सभी सामाजिक सुधारों के द्वारा आपके ब्रिटिश सरकार भारतीयों को काफी हद तक यकीन दिलाने में सक्षम हो गया कि हम ब्रिटिशर्स का शासन पुराने राजाओं से बहुत बेहतर है। ठीक, ये आपके कंपेयर करेंगे, क्या पुराने राजाओं ने कभी एजुकेशन दी आपको? नहीं दी। हम दे रहे हैं मॉडर्न एजुकेशन, इंग्लिश सिखा रहे हैं तुम्हें, आज तक भारत में नहीं आती वो हम सिखा रहे हैं। ठीक, पहली चीज। दूसरा ये कहेंगे हम रेलवे लेके आए हैं, बैलगाड़ी से चलते थे रेल में बैठा दिया इलाके। ठीक, तो ये हमारी वजह से हुआ है, आपके राजा कभी आपको ट्रेन में नहीं बैठा पाए, हमने बैठाया। ठीक, और बिना टिकट भी यात्रा कर सकते हो आप, आज तक कर रहे हैं। इसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, दिए में चलते थे लालटेन में, बिजली लेके आए हम। ठीक है, ये किया, अच्छी रोडें दी हैं भारत को हमने, रोडें भी नहीं थे, जंगल थे यहाँ। ठीक, इसके अलावा आपके बड़े बड़ी बिल्डिंग्स, पुल, ब्रिज, ये सब प्रकार की चीजें दी हैं हमने, इन्होंने ये यकीन दिलाया। इसके बाद आपके मत्स्य न्याय की स्थिति थी भारत में, कोई भी किसी को मारे डाल रहा है, कोई भी किसी को काटे डाल रहा है। मत्स्य न्याय का मतलब बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाती है, कोई कानून व्यवस्था नहीं, कोई कुछ भी किए जा रहा है। हम जुडिशरी लेके आए जिससे व्यवस्था आपके बनी रहे। ठीक है, लॉ एंड ऑर्डर हमने स्थापित किया। लॉ एंड ऑर्डर भारत में नहीं था, लॉ एंड ऑर्डर ऐसा स्थापित किया कि जहां आपको पुलिस का कांस्टेबल भी दिख जाए वहां आप अपराध करने से भाग जाते हो, देख ले कहीं। ठीक, तो इसका मतलब क्या है, इन्होंने ये इतने सारे आपके कार्य किए। और इसके साथ आपके जो सदियों से जो आपके दास प्रथा भारत में व्याप्त थी वो हमने समाप्त की, सती प्रथा भारत में व्याप्त थी वो हमने समाप्त की, विधवा पुनर्विवाह भी हमने चालू कराया। यानी कि इस तरीके से अगर हम देखें तो ये जो वेलफेयर एक्टिविटीज ब्रिटिश गवर्नमेंट आपके भारत में कर रही है वो कभी भी किसी भारतीय राजा ने नहीं की। ठीक है, इस बात को ये काफी हद तक भारतीयों के दिमाग में उतारने में सक्सेस भी हो गए, उतार भी दी इन्होंने। और कई भारतीयों को सच में ये लगने लगा कि ब्रिटिश सरकार नहीं होती तो हम तो आज भी आदिवासी होते, ये लगने भी लगा कई लोगों को। ठीक, यानी कि आपके ये जो शुरुआती फेज था ब्रिटिश शासन को कुछ भारतीय तो आपके दैवी उपहार बताते हैं कि तो गॉड का गिफ्ट है हमारे लिए जो ब्रिटिश शासन हमारे पास में आया है। ठीक है, अगर ये ब्रिटिश शासन नहीं होता तो हम अब भी क्या होते, अनसिविलाइज्ड होते। अब आगे आते हैं, अब ब्रिटिश शासन आपके भारत में आया और आपके वेलफेयर के नाम पर इतनी एक्टिविटीज ब्रिटिश सरकार ने भारत में कर दी। ठीक है, अब आगे चल के आपके क्या हुआ, आगे चल के ये हुआ कि ब्रिटिश सरकार जब इन एक्टिविटीज को आपके भारत में कर रहा था ना, इस बात को ब्रिटिश सरकार भी जानती थी कि उसके द्वारा जितनी भी वेलफेयर एक्टिविटीज भारत में की जा रही हैं, इन सारी वेलफेयर एक्टिविटीज का आपके जो अंतिम उद्देश्य है वो भारतीयों को फायदा पहुंचाना नहीं है, वो ब्रिटिशर्स को फायदा पहुंचाना है। ये हर एक्टिविटी कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स को आपके भारतीयों से हंड्रेड टाइम्स बेनिफिट पहुंचा रही थी। कैसे? ब्रिटिशर्स कहते हैं कि हम एजुकेशन लेके आए, एजुकेशन क्यों लेके आए हमने कल बताया था।
ठीक, ये भारतीयों को ये क्यों पढ़ाएँगे? आप कहीं शासन करने जा रहे हो, क्यों पढ़ाने लगे वहाँ के लोगों को? आपको क्या फ़ायदा वहाँ के लोगों को पढ़ाने का? ठीक, वहाँ के लोग पढ़ गए तो कल के दिन अधिकारों की मांग करेंगे, आपको तो उल्टा घाटा है। भारत में अधिकारों की मांग कब हुई? जब लोग पढ़ लिख गए। जब तक पढ़े लिखे नहीं थे तब तक काय के अधिकार? कोई मांगे ही नहीं थे किसी ने। ठीक, अगर अंबेडकर नहीं पढ़े होते तो कहाँ से आता संविधान? ये है ना। तो पहले ये तो कभी नहीं चाहते थे भारतीय पढ़े, लेकिन इन्होंने तो पढ़ाया इसलिए कि ये भारतीय yes no hello sorry thank you चार पाँच वर्ड बोलना सीख जाए, हमारा काम हो जाएगा। इन्हें ये थोड़ी पता था कि ये चार पाँच वर्ड सीखेंगे तो पूरी इंग्लिश सीखेंगे तो ऑक्सफोर्ड जाके पढ़ेंगे और सब पढ़ाएँगे वहाँ जाके। ठीक, इन्होंने ये कभी नहीं सोचा था। अगर इन्हें पता होता कि भारतीय ऑक्सफोर्ड भी जाएँगे कल के दिन तो ये नहीं पढ़ाते भारतीयों को। ठीक, अब आगे चल के क्या हुआ, इन्होंने आपके रेलवे का विस्तार किया। अब उस रेलवे के विस्तार की भी अगर हम बात देखें तो भारत भारत की अगर हम बात करें तो भारत में सबसे पहली रेलवे कब चली थी आपके? ठीक है, किताबों में पढ़ा है वही बोल दिया। ठीक है, भारत में पहली रेलवे चली थी 1833 में। 1833 में मालगाड़ी चलना शुरू हुई थी। अठारह में पैसेंजर चली है। 1833 में पहले आपके मालगाड़ी चली, मालगाड़ियों में भारतीयों का क्या फ़ायदा? इनका फ़ायदा था, जिससे कि बना हुआ ब्रिटिश माल भारत के बाज़ार तक पहुँचाया जा सके और भारत का जो कच्चा माल है वो आपके ब्रिटिश फैक्ट्रियों तक पहुँचाया जा सके। लेकिन फिर जब भारतीयों ने आपत्ति जताई कि आप मालगाड़ी चला रहे हो अपने उद्देश्य से, यहाँ भारत की जनता भी तो है, वो भी भारत की जनता के लिए नहीं, पैसेंजर ट्रेन जो चली थी आर्मी भेजने के लिए, कि अपनी आर्मी को हम कहीं भी भेज सकें। अठारह में ही पैसेंजर ट्रेन क्यों चलाई गई? जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में शोषण किया तो छोटे छोटे विद्रोह होना शुरू हो गए थे, कई जनजातीय विद्रोह शुरू हो चुके थे उस समय, किसान विद्रोह शुरू हो चुके थे, और ईस्ट इंडिया कंपनी को आशंका थी कि भविष्य में कोई बहुत बड़ा विद्रोह ना हो जाए, इसके लिए पहले ही अपना सिस्टम ऐसा मज़बूत कर लो कि आर्मी को कहीं भी 24 घंटे के अंदर भेजा जा सके। इसलिए चली थी पैसेंजर ट्रेन। उस पैसेंजर ट्रेन में भारतीयों का कोई भला नहीं था, ठीक, जैसे आज के जनरल डिब्बे में भारतीय भरते थे तब भी ऐसे ही भरते थे, ठीक है। तो ये आपके चलाई गई इसलिए पैसेंजर ट्रेन, ठीक, यह हुआ। अब इसके बाद में आपके ये जो रेलवे चलाई, वो रेलवे आपके चलाई इन्होंने अपने फायदे के लिए, ना कि हम भारतीयों के फायदे के लिए। अब इसके बाद में आपके ये कह रहे हैं आपके इंफ्रास्ट्रक्चर हमने डेवलप किया, हम बिजली लाए। अरे तो बिजली लाए तो कौन कौन से गरीबों को बिजली दे दी? तुमने तो फैक्ट्रियों को बिजली दी थी, और फैक्ट्रियाँ तो सब तुम्हारी ही थी, ठीक। तुमने अगर बिजली दी तो आपके अमीरों के आपके राजमहलों में बिजली दे दी, जिनसे आपको टैक्स मिल रहा था या फायदा हो रहा था। ये भारत सरकार और दिल्ली सरकार तो है नहीं कि आपने फ्री में बांट दी 200 मेगावाट बिजली, ये तो हो नहीं रहा था। तो भारतीयों को कोई फायदा नहीं था उस बिजली का। अगर ये ब्रिटिशर्स ने भारतीयों के यहाँ बिजली पहुंचाई होती तो 2010 तक नहीं पहुँचती भारत में बिजली। पहुँची तो यह भारत की स्वतंत्रता के बाद है, तो भारतीयों को इसका कोई विशेष फायदा नहीं था। ठीक है, ये कहते हैं आपके कि हमने आपके इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया, हमने इरिगेशन डेवलप किया। इनने इरिगेशन भी वहीं डेवलप किया जहां से इनको काम था, जैसे कि पंजाब, पंजाब में इन्होंने बहुत स्ट्रॉन्ग कैनाल इरिगेशन किया क्योंकि इन्हें पंजाब की पूरी फसल चाहिए थी। ठीक, तो इन्होंने जो वहां इरिगेशन किया वहीं किया जहां फसल अच्छी होती है और जहां से इनको कच्चा माल मिल रहा होता था। पूरे भारत में नहीं किया इन्होंने कुछ, इन्होंने सिर्फ वहीं काम किया जहां से इनका फायदा हो रहा था। जहां आपकी बंजर जमीन थी, जहां आपके जंगल था, वहां कौन सा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर दिया इन्होंने? कभी जम्मू कश्मीर में करके आए है? कभी नहीं आए। कभी ट्राइबल रीजन में ऐसी जगह पर करके आए जहां से इन्हें कोई फायदा ना हो रहा हो? कभी नहीं। इन्होंने सिर्फ वहां इंफ्रा बनाया जहां से इनके इंटरेस्ट पूरे हो रहे थे। ठीक, इन्होंने एक बोला जरूर कि हम भारत में ऐसा कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे थे भारत में, लेकिन बस भारतीयों को लग रहा था कि जो चार छह शहर इन्होंने अच्छे बना दिए अंग्रेजों की वजह से अच्छे बन गए हैं। इसके अलावा आपके ये कहते हैं कि हम जुडिशरी लेके आए आपके भारतीयों के लिए। ठीक, अब इस जुडिशरी में भी इतनी कमियां थी आपके कि अगर किसी भारतीय और किसी ब्रिटिशर्स का अगर विवाद हो जाए तो जुडिशरी का फेवर ब्रिटिशर्स के फेवर में होता था हमेशा, भारतीयों को न्याय मिलता कहाँ था वहां। ठीक, भारतीयों को तो न्याय वो मिलता था कि जब आपके जंगी और संगी ये दोनों आपस में लड़ जाएं, भारतीय भारतीय होते थे तो जरूर न्याय मिल जाता था। ठीक, लेकिन अगर कोई भारतीय किसी ब्रिटिशर से अगर किसी बात पर बहस हो जाए तो वहां जस्टिस पूरा ब्रिटिशर्स के फेवर में होता था। तो आप जुडिशरी लेके तो आए हो, लेकिन जुडिशरी आप तो अपने लिए लेके आए हो कि कब भारतीय कानून तोड़ा, कब उन्हें भीतर भेजें। ठीक, तो यहाँ जुडिशरी का भी पूरा फायदा आपके इंडियंस को नहीं था। अब आपके law and order, law and order ये भारतीयों के लिए नहीं लाए, लॉ एंड ऑर्डर तो इसलिए लाए कि भारतीय डरे, भारतीय डरेंगे, लूटपाट कम होगी तो इकोनॉमिक एक्टिविटी ज्यादा होंगी, और इकोनॉमिक एक्टिविटी ज्यादा होंगी तो फायदा ब्रिटिशर्स को मिलेगा, भारतीयों को नहीं। ठीक, इस उद्देश्य से आपके लाए थे लॉ एंड ऑर्डर। ठीक है, अब इतने सारे आपके इन्होंने अच्छे काम किए हैं तो एक आध बुरा काम भी कर लें, कुछ तो दिखाओगे भारतीयों को कि कुछ किया हमने। देखो दास प्रथा समाप्त कर दी हमने, दो चार तो कुछ तो दिखाना पड़ेगा ना। देखो सती प्रथा हमने समाप्त कर दी, देखो विधवा पुनर्विवाह हमने आपके चालू कर दिया, तो एक आध तो दिखाना भी पड़ेगा। तो कुल मिला के जितनी भी वेलफेयर के नाम पे भारत में ये जो एक्टिविटीज आपके की जा रही थी, उन सारी वेलफेयर एक्टिविटीज का जो अंतिम उद्देश्य था वो आपके ये था कि इंडिया का ज्यादा से ज्यादा इकोनॉमिक एक्सप्लॉइटेशन कैसे करना, या इंडिया से ज्यादा से ज्यादा फायदा कैसे कमाना, या इंडिया से ज्यादा से ज्यादा मात्रा में पैसा निकाल के आपके ब्रिटेन कैसे पहुंचाना। ये था इन वेलफेयर एक्टिविटीज का उद्देश्य। और ये ब्रिटिशर्स इस बात को बहुत अच्छे से जानते थे कि आज नहीं तो कल, आज नहीं तो 10 साल बाद, 20 साल बाद, 50 साल बाद, ठीक, इंडियंस को इन एक्टिविटीज की हकीकत पता जरूर चलेगी। क्यों पता चलेगी कि इंडियंस में हमने एजुकेशन तो दे दी और कई लोग अब ब्रिटेन पढ़ना शुरू कर दिए। अब यहां आपके क्या होता है, पता कैसे चलेगी, अब वो देखते हैं। और जिस दिन इंडियंस को यह हकीकत पता चल गई कि ब्रिटिश शासन वेलफेयर के नाम पे जो एक्टिविटीज भारत में कर रहा है उनमें से किसी भी एक्टिविटी का उद्देश्य इंडियंस का वेलफेयर है ही नहीं, उस दिन फिर विद्रोह शुरू होगा। और उस दिन फिर विद्रोह शुरू होगा तो ब्रिटिश सरकार या ब्रिटिश शासन की जड़ें फिर दोबारा से उखड़ सकती हैं। तो करना क्या होगा, अब यहां ये करेंगे इंडियंस का ब्रेन वॉश।
तीसरा, इंडियंस का ब्रेन वॉश आपके किस तरह से कि इंडियंस के दिमाग में हम गुलामी भर दें, यानी कि इंडियंस के दिमाग में हम आपके ये गुलामी भर दें कि हम गुलाम पैदा हुए थे और गुलाम ही मरेंगे। एक बार ये बात दिमाग में अगर भर जाए इंडियंस के, तो ये इंडियंस कभी हथियार उठाएँगे ही नहीं। और इस काम को भी करने में ये बहुत हद तक सक्सेस हो गए। तो यहाँ आपके इनके पास जो तीसरा विकल्प होगा वो तीसरा विकल्प आपके होगा आपके क्या, ब्रेन वॉश। इंडियंस का क्या कर दिया जाए, ब्रेन वॉश कर दिया जाए। ठीक है, 300 साल तक किसी देश पे आपके शासन इन्होंने किया, तीन सदियों तक किया इन्होंने, 18वीं सदी, 19वीं सदी, 20वीं सदी, तीन सदी तक शासन करना किसी विदेशी के द्वारा इतनी आसान बात है, ठीक, और वो भी तब जब इन्होंने कुछ ना किया हो, ठीक है। तो अब इन तीन सदियों तक जो इन्होंने भारत में शासन किया, ना पावर की दम पे किया, ना वेलफेयर एक्टिविटीज की दम पे किया, जो शासन किया वो इसकी दम पे किया। इन्होंने इंडियंस के अंदर ऐसा ब्रेन वॉश क्रिएट कर दिया कि इंडियंस इस ब्रेन वॉश में फंस गए। अब कैसे फंस गए अब ये देखते हैं। अब इन्होंने जो आपके भारतीयों का आपके ब्रेन वॉश किया, तो जैसा कि आपके इन ब्रिटिशर्स को आपके ये पता था, क्या पता था आपके ब्रिटिशर्स को कि हम वेलफेयर के नाम पर जितनी भी एक्टिविटीज आपके भारत में कर रहे हैं, इन सारी एक्टिविटीज का अंतिम उद्देश्य भारतीयों का भला करना नहीं है, हमारा खुद का भला करना है। और आज नहीं तो कल ये चीज आपके भारतीयों को पता चलेगी, और अगर भारतीयों को पता चलेगी तो वो विद्रोह करेंगे। तो जिससे पहले वो विद्रोह करें उससे पहले उनका ब्रेन वॉश कर दिया जाए, और इस तरह वॉश कर दिया जाए उनका ब्रेन कि वो विद्रोह करने के बारे में सोच भी ना सके। ठीक, ये थी इनकी पूरी आइडियोलॉजी। अब यहां क्या होगा कि जब आपके ये एजुकेशन का प्रसार करेंगे, एजुकेशन का क्या प्रसार करेंगे, एक्सपेंशन जब करेंगे, तो अब यहाँ एजुकेशन से क्या होगा, सारी कहानी इस एजुकेशन से ही शुरू होगी। सारी कहानी एजुकेशन से आपके क्या शुरू होगी कि ये है आपके कोई भी समाज, किसी भी समाज में तीन क्लास होते हैं, lower class, middle class and higher class. ठीक, उस समय का अगर हम समाज देखें आपके, या वर्तमान में भी अगर हम देखें, ये लोअर का मतलब यहाँ इकोनॉमिक चल रहा है। ठीक, लोअर क्लास में आपके जो एजुकेशन है, लोअर क्लास में आपके एजुकेशन, उस समय की अगर हम स्थिति देखें, स्थिति तो हम वर्तमान की भी ऐसी देख सकते हैं। लोअर क्लास में आपके जो एजुकेशन है वो उस समय आपके होती ही नहीं थी। कौन पढ़ता था लोअर क्लास में? कोई नहीं। लोग खेतों में आपके काम करते थे, वहीं से जीवन यापन हो जाता था। और अगर आज भी देखें तो लोअर क्लास में आपके हायर एजुकेशन की रेट बहुत कम है। ठीक है, वो कब? जब सब कुछ फ्री है, प्राइमरी एजुकेशन पूरी तरह से फ्री, सरकार एजुकेशन तो फ्री दे ही रही है, कह रही है कि स्कूल आ तो जाओ, रोटी भी खा जाओ।
इस बहाने तो आ जाओ स्कूल। तो अब यहाँ आपके गाँव में क्या है कि थाली कटोरी लेके चल देते हैं बच्चे, थाली कटोरी में खाना खाया फिर वापस पढ़ने आज भी नहीं जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ आपके लोअर क्लास, इसमें आपके एजुकेशन की मात्रा बहुत कम होती है या होती ही नहीं है, ठीक। मिडिल क्लास जब कभी भी आपके एजुकेशन लेता है तो मिडिल क्लास का तो एजुकेशन लेने का सिर्फ एक ही मकसद होता है और वो होता है, और जिस दिन मिल गई जॉब उस दिन किताबें रखी हैं साइड में। ये होता है मिडिल क्लास का उद्देश्य। इससे ऊपर मिडिल क्लास सोचता ही नहीं है, ठीक है, इसे तो जॉब चाहिए, ठीक। अब यहां आपके क्या है, हायर क्लास। अब हायर क्लास के पास पैसे की तो कोई कमी है नहीं। अब मुकेश अंबानी के सुपुत्र अगर एजुकेशन लेंगे तो क्या नौकरी करने लेंगे? ये तो किसी को भी खुद नौकरी पे रख लें। भारत सरकार से जो सेक्रेटरी आपके रिटायर होते हैं ये रिलायंस में जॉब करते हैं जाके। रिलायंस की जितनी भी सीनियर पोस्ट होती हैं तो भारत सरकार के पेट्रोलियम मिनिस्ट्री के तो सेक्रेटरी लाइन से जाते हैं वहाँ, ठीक। यह हुआ। तो अब इन्हें जॉब की जरूरत, ये हायर क्लास जब भी एजुकेशन लेता है तो ये एजुकेशन लेता है हमेशा किस लिए? नॉलेज हासिल करने, ठीक। इसे नॉलेज चाहिए और जो व्यक्ति नॉलेज को हासिल करने के लिए एजुकेशन लेता है, जब उसके पास आपके नॉलेज होती है तो वो आपके किसी भी सिस्टम का एनालिसिस कर सकता, ठीक है। प्रॉब्लम यहां से होगी। उस समय के भारत में भी एक बड़ा अमीर वर्ग होगा, राजे रजवाड़े, बड़े बड़े जमींदार, बड़े बड़े बिजनेसमैन। तो इन बड़े बड़े जमींदार बिजनेसमैन, इनके जो आपके बच्चे होंगे, जब ये भारत में दो चार आपके एबीसीडी पढ़ेंगे तो अब ये और इनके पढ़ने की उत्सुकता होगी। नौकरी तो करनी नहीं है, दस दस हजार एकड़ जमीन पड़ी है, क्या करेंगे नौकरी करके, ठीक। पर डे एक एकड़ जमीन भी अगर बेचेंगे तो जिंदगी निकल जाएगी, तब तक नहीं बिकेगी, ठीक। तो अब यहाँ आपके ये नॉलेज हासिल करना चाहेंगे और नॉलेज हासिल करने के लिए अब ये जाएंगे ऑक्सफोर्ड और आपके कैम्ब्रिज में। अब जब यहाँ जाके ये एजुकेशन आपके लेंगे तो अब ये एजुकेशन से उनकी एनालिसिस करने की क्षमता बढ़ेगी और जब उनकी एनालिसिस करने की आपके क्षमता बढ़ेगी तो अब भारत के अंदर ब्रिटिश सरकार के द्वारा जितनी भी गतिविधियां की जा रही थी, अब ये पढ़े लिखे भारतीय उन गतिविधियों का एनालिसिस करना शुरू करेंगे। तो सबसे पहला एनालिसिस करेंगे आपके भारतीय किसका, किसका एजुकेशन। ये ब्रिटिशर्स कह रहे हैं कि हम भारतीयों को एजुकेटेड बना रहे हैं। कौन सा एजुकेटेड बना दिया इन्होंने भारतीयों को? प्राइमरी एजुकेशन तक तो आपके दे नहीं पाए पूरे भारत को, ठीक। ये तो सिर्फ अपना उद्देश्य सिद्ध कर रहे हैं। किस लिए? एक तो आपके स्टाफ मिल जाए और दूसरा ब्रिटिश प्रोडक्ट की मार्केटिंग हो जाए। यानी कि इस एजुकेशन के पीछे जो अंतिम उद्देश्य है वो भारतीयों को शिक्षित करना नहीं है।
अंतिम उद्देश्य तो इनका खुद का पूरा हो रहा है। ये ब्रिटिशर्स कह रहे हैं कि हम भारतीयों के लिए रेलवे लेके आए हैं, तो कौन सा इस रेलवे का फायदा भारतीयों को मिल रहा है? एक डिब्बा था साठ में से भारतीयों के लिए, ठीक, दूसरा डिब्बा भी नहीं था। बाकी के तो सब ब्रिटिशर्स का फायदा था इस रेलवे में, चाहे वो आपके रॉ मटेरियल को लाना हो, चाहे फिनिश्ड गुड्स को पहुंचाना हो, चाहे वो आर्मी को पहुंचाना हो, तो इसका भारतीयों के लिए कोई फायदा नहीं है। ये इंफ्रास्ट्रक्चर जो आपके शहरों में और उन क्षेत्रों में जो इन्होंने विकसित किया है, जहाँ इंडस्ट्रीज हैं, वो सारी की सारी इंडस्ट्रीज ब्रिटिश इंडस्ट्रीज हैं, उसका भारतीयों को कोई फायदा नहीं है। जुडिशरी, इसका भी भारतीयों को कोई फायदा नहीं है, और लॉ एंड ऑर्डर, इसका भी कोई फायदा नहीं है। अर्थात जितनी भी आपकी एक्टिविटीज आपके ये भारत में कर रहे हैं वेलफेयर के नाम पे, इन एक्टिविटीज का जो अंतिम उद्देश्य है ये क्या है? भारतीयों का शोषण करना। ये है आपके। अब आते हैं हम आगे। ब्रिटिशर्स को ये पता था ये बात इंडियंस आज नहीं तो कल समझ जाएंगे और बोलेंगे, ठीक है। तो अब ब्रिटिशर्स ने ऐसी किसी स्थिति से निपटने के लिए ही दी अपनी ब्रेन वाश की थ्योरी। अठारहवीं उन्नीसवीं सदी में ब्रिटिश सरकार एक ब्रेन वाश की आपके थ्योरी लेके आती है, कौन सी? वाइट्समैन वर्डन थ्योरी, श्वेत व्यक्ति बोझ का सिद्धांत, ठीक। वाइट्समैन वर्डन थ्योरी आपके ये दी थी किसने? रुडयार्ड किपलिंग, ठीक। एक बुक है आपके जंगल बुक, उसके राइटर हैं रुडयार्ड किपलिंग, ठीक है। रुडयार्ड किपलिंग आपके कहते हैं कि हम अंग्रेज यानी हम वाइट्समैन भारत पे शासन करने नहीं आए हैं, शासन करने के लिए तुम्हारा इंग्लैंड ही अच्छा था, ठीक। हम भारत आए हैं आप भारतीयों को सभ्य और आधुनिक बनाने। इन्होंने तो पूरी बॉल भारतीयों के पाले में फेंक दी। इन्होंने कहा हमें कोई शासन वासन नहीं करना, तुम पे क्या करेंगे, तुम पे शासन करके, तुम पे है क्या जो शासन करेंगे हम, ठीक। तुम तो खुद ही असभ्य और आधुनिक है, तुम पे शासन करके हमें कोई फायदा नहीं मिल रहा। हम तो भारत इसलिए आए हैं कि जिससे कि तुम लोगों को सभ्य बना दें, तुम लोगों को आधुनिक बना दें। अभी तक धोती से ऊपर नहीं उठ पाए हो तुम लोग, ठीक, जिससे कि तुम्हें सूट बूट तक पहुंचा दें, ठीक है। यानी कि अभी तक तो आप अचार और वो आपकी रोटी खा रहे हो, तेल लगा के आपको पिज्जा तक पहुंचा दें, इसलिए आए हैं हम, ठीक है। यही होता था ना भारत में पहले, ठीक। तो यहां आपके इन्होंने ये भारतीयों से कहा इस ब्रेन वाश की थ्योरी के द्वारा कि हम तो इसलिए आए हैं जिससे कि हम भारतीयों को सभ्य और आधुनिक बना सके, ठीक। और अगर आप नहीं भी चाह रहे हो ना सभ्य और आधुनिक बनाना, और अगर आप हमारे प्रति विद्रोह करने का सोच रहे हो, तो दूसरा पॉइंट भी देख लो इसका, हम अंग्रेजों को हराना असंभव है, इसलिए गुलाम तो आपको रहना है, ठीक है। यह हुआ। ये चाहते थे आपके कि भारतीयों को अगर ये यकीन भी हो जाए कि ब्रिटिश व्यवस्था हमारा शोषण कर रही है, तब भी भारतीय हमारे अगेंस्ट हथियार ना उठा, ठीक। तो अब आपके आगे चल के क्या होता है, आगे देखते हैं। आगे चल के हुआ ये कि भारत में एजुकेशन का आपके विस्तार हुआ।
भारतीय एनालिसिस करने में आपके सक्षम हुए और सबसे पहले आपके एनालिसिस आपके जो भारतीयों ने किया वो किया आपके दादा भाई नौरोजी। ये भारत के एलिट क्लास से संबंधित थे और उन्नीस सौ सड़सठ में इनकी आपकी किताब आती है poverty and un British rule in India. और इस poverty and un British rule in India में आपके दादा भाई नौरोजी ने तो स्पष्ट रूप से लिख दिया कि भारत को सभ्य बनाने के नाम पे ये जितनी भी एक्टिविटी भारत में की जा रही है उन सभी एक्टिविटी का अंतिम उद्देश्य भारत से ज्यादा से ज्यादा मात्रा से पैसा निकाल के ब्रिटेन पहुंचा। इन्होंने ये बात बोल दी। अब ये बात बोल दी तो फिर विद्रोह हो जाना चाहिए, ठीक। लेकिन ये दूसरी बात भी पीछे लगी है। यही कारण था कि भारत में क्रांति हुई, कांग्रेस का गठन हुआ, सब कुछ हुआ। कांग्रेस के अंदर जो आपके सबसे पहले नरमपंथ की शुरुआत हुई थी, मॉडरेटर फेज, ठीक है। हम कहते हैं कि कांग्रेस में अठारह से 1905 तक नरमपंथी फेज चला। ये नरमपंथी उदार थे, ये एग्रेसिव नहीं थे। एग्रेसिव आपके इसलिए नहीं थे ये क्योंकि जब तक ये वाइट्समैन बर्डन थ्योरी का प्रभाव उनके दिमाग से नहीं निकलेगा ना, तब तक ये हथियार नहीं उठाएंगे। हम कहते हैं कि आपके कांग्रेस में आगे चल के जैसे ही युवाओं का आपके हस्तक्षेप बढ़ेगा वैसे ही गर्मपंथी पद आएगा। तो युवा तो भारत में हर समय होंगे। अठारह में क्या मर गए थे क्या युवा? वो भी तो होंगे। तो अठारह में युवाओं ने हथियार क्यों नहीं उठा लिए? इसलिए नहीं उठा लिए कि उन्हें युवाओं को पता तो था कि ब्रिटिश सरकार भारतीयों का शोषण कर रही है, लेकिन उनके दिमाग पे अभी ये थ्योरी और छपी क्या कि हम अंग्रेजों को हराना असंभव है। और अठारह सौ सत्तावन में हम देख के ही आए थे, जब तक ये पिलर नहीं टूटेगा तब तक कभी युवा एग्रेसिव नहीं होगा, और जब तक युवा एग्रेसिव नहीं होगा तब तक नरम पंथ गरम पंथ में कन्वर्ट। ये गरम पंथ पहले भी आ सकता था अगर ये पिलर टूट जाता। ये पिलर नहीं टूटा इसलिए आपके पहले आया नरम पंथ, ठीक। पता तो नरमपंथियों को ही था ना, दादा भाई नौरोजी नरमपंथी लीडर थे, पता तो उन्हें भी है ना कि ब्रिटिशर्स हमारा शोषण कर रहे हैं, तो हथियार क्यों नहीं उठवा दिए इन्होंने? इसलिए नहीं उठवा दिए, ठीक। कोई भी सिस्टम आपके जब चलता है तो उसकी एक पैरेलल भूमिका होती है कि उसके पीछे का बैकग्राउंड क्या है आप, ठीक। और उस बैकग्राउंड बनाता हुआ सिस्टम हमेशा क्या जाता है, आगे जाता है, ठीक है। अब आपके आगे आते हैं तो कुल मिला के हम यहाँ आपके देखते क्या है कि आपके जब इंडिया के अंदर एजुकेशन का आपके एक्सपेंशन हुआ, यानी कि आपके शिक्षा का जब विस्तार हुआ, तो भारतीय इस बात को अच्छे से आपके समझ चुके थे कि ये भारत को ना तो सभ्य बनाने आए ना आधुनिक बनाने आए, ये तो भारत को लूटने आए हैं। और अब भारतीयों को खड़े भी होना है विद्रोह के लिए, लेकिन विद्रोह इसलिए नहीं कर पा रहे क्योंकि अभी इसका दूसरा पिलर भारतीयों के दिमाग पे सेट हो रहा है। और जब तक आपके ये पिलर टूटेगा नहीं तब तक आपके भारतीय हथियार नहीं उठाए, ठीक। जैसे कि अब आपके फॉर एग्जाम्पल एक पिलर सेट हो रखा है, इसकी जैसे हम एग्जाम्पल देते हैं। जैसे ही आपसे कोई पूछता है कि भारत का सबसे टफ एग्जाम कौन सा है, तुरंत बोलते हैं हम आईएएस, ठीक है। ये बात आपके दिमाग में सेट किसने की है? अंग्रेज कहाँ से आ गए? अंग्रेज कौन सा बात करने आए हैं आपसे?
ये अंग्रेजों से कब मिलने गए आप जो अंग्रेजों ने सेट की है? ये बात आपके सेट की है किनने? आपके रिश्तेदारों ने, आपके परिवार वालों ने, या जो यूपीएससी में फेल हो गए उन्होंने। किसी सक्सेसफुल एस्पायरेंट ने कभी कहा कि यूपीएससी भारत का सबसे टफ एग्जाम है? ठीक, जैसे ही आप अपने गांव में, अपने देहात में जैसे ही बोलते नहीं आईएएस की तैयारी करें, पहले तो देखता है ऊपर से ऊपर, पगला गया हो गया, आईएएस की तैयारी करोगे, दरोगा भर्ती का पेपर आ रहा है तीस मार्च को, चुपचाप पढ़ाई कर लो। ठीक, तो यहाँ आपके गांव में आज भी जो आपकी सोच है या पूरे समाज की सोच है वो दरोगा से ऊपर नहीं है। ठीक है, जैसे ही आप यूपीएससी आईएएस की बात करते हो तो वो समाज का नजरिया ही देखने का चेंज हो जाता है। तो अब हम यहाँ देखते क्या है कि भारत का सबसे टफ एग्जाम कौन सा है, ये आपके थ्योरी में क्या हो गया, बैठ गया। और ये जो बात है ना, इस कदर आपके दिमाग में बैठी हुई है कि यूपीएससी भारत का सबसे टफ एग्जाम है कि भारत का एक बहुत बड़ा वर्ग तो इस एग्जाम में अपीयर ही होने नहीं आता डर के मारे। ये भारत का बहुत बड़ा एग्जाम है। जबकि जो रियल टैलेंट होता है ना, रियल टैलेंट वो तो ट्वेल्थ क्लास में ही छट चुका होता है। रियल टैलेंट होता है जो आईआईटी क्वालिफाइंग होते हैं, जो आपके नीट क्वालिफाई होते हैं, जो एम्स क्वालिफाइड होते हैं, ये है रियल टैलेंट। ठीक, यूपीएससी में जो बीए क्वालिफाइड होते हैं, अगर उनमें इतना ही टैलेंट होता तो पहले ही नीट और इंजीनियरिंग कर चुके होते। रियल टैलेंट वहीं क्वालिफाई हो जाता है। ठीक है, यूपीएससी तो आपके जो मैकाले का मगिंग बेस्ड एग्जाम था वही आपके चला रहा है, बस उसमें अब प्रेजेंट में जरूर एनालिसिस बेस्ड सिस्टम लाया जा रहा है। ठीक है, तो कुल मिला के आपके कहानी क्या है कि ये है कि यूपीएससी भारत का सबसे टफ एग्जाम। अब इसी दरमियान आपके क्या हुआ कि एक कोई आपके दोस्त था, आपके गांव का रहने वाला था या आपका रिश्तेदार था, दोनों ने आपके टेंथ साथ की, ट्वेल्थ साथ की, ग्रेजुएशन साथ की, दोनों खेले साथ, दोनों पढ़े साथ, दोनों बड़े साथ। ठीक है, अब वो किसी तरीके से समाज की विचारधारा को तोड़ के आ गया आपके दिल्ली, और गलती से हो गया वो आईएएस में सिलेक्ट। ठीक, 56 रैंक के साथ, जो भी रैंक हुई। अब जैसे ही उसका रिजल्ट आपके न्यूज़पेपर में आया, अब आपका दिमाग लगा, टेंथ में मेरे थे बहत्तर परसेंट, इसके थे सड़सठ, ट्वेल्थ में मेरे थे पचासी परसेंट, इसके थे बहत्तर, बीए में साल इसका सप्लीमेंट्री लग गया था। <laughs> ठीक है, ऐसे ही जो फिलोसफी है जो निकल के आती है ना कि बीए में इसका सप्लीमेंट्री लग गया तो ये आईएएस बन गया, अगर ये कर सकता है तो मैं भी कर सकता। और यहाँ ये थ्योरी टूट गई। यही कारण है कि भारत के अंदर हम आपके देखते क्या हैं, जब तक किसी एक गांव से एक आईएएस नहीं है ना तभी तक नहीं है। अगर एक आईएएस एक गांव से निकल गया तो 20 साल में आधा गांव आईएएस होता है। क्योंकि भारत में कॉपी करने का जो आपकी पद्धति है वो बहुत ज्यादा है, क्योंकि वो फिलॉसफी टूट चुकी है। तो यही फिलॉसफी को यहां तोड़ना था। अभी टूटे कैसे? ब्रिटिशर्स तो तोड़ेंगे नहीं, क्यों उन्हें तो फायदा इस व्यवस्था को बनाए रखने में। तो अब ब्रिटिशर्स आपके नहीं तोड़ेंगे तो अब ये टूटे कैसे आपके, अब ये कहानी आपके आनी है। और ये टूटेगा ही नहीं तब तक संघर्ष होगा नहीं, क्योंकि हथियार उठाने के लिए इसका टूटना बहुत जरूरी है। अब ये सारा सिस्टम चल रहा था, कांग्रेस अपने आंदोलन जिंदाबाद मुर्दाबाद में लगी हुई थी, ब्रिटिश सरकार से रिक्वेस्ट कर रही थी कि हमें शासन प्रशासन में भागीदारी दो, भागीदारी दो, भागीदारी दो, ठीक है, और आजादी कभी भीख मांगने से नहीं मिलेगी, हथियार तो उठाने पड़ेंगे, ठीक है। तो अब आगे चल के आपके क्या हुआ, यही सारी कहानी, सारा सिस्टम समय के साथ आपके चल रहा था, ठीक। चलते चलते आपके हुआ क्या कि आपके बात रही होगी लगभग 1897, 1897 एक देश था आपके, कहाँ ये, अफ्रीका में, ठीक है, और यूरोप का आपके एक देश था इटली। इटली का आपके शासन हुआ करता था किसके ऊपर, इथोपिया के ऊपर, ठीक। इटली का शासन इथोपिया के ऊपर हुआ करता था अठारह सौ संतानवे, एटीन नाइनटी सेवन। अठारह सौ संतानवे में आपके होता क्या है, अठारह सौ संतानवे में अब हम आते हैं इथोपिया के ऊपर। इथोपिया की अगर हम आज की भी बात करें ना, ये गरीब देश है, भुखमरी से ग्रस्त देश है, लूटपाट हिंसा ये बड़ी नॉर्मल बात है इथोपिया में, ठीक है। यहाँ खाने को भी नहीं है कुछ भी। जब आज ये स्थिति है तो उस समय क्या होगी, ठीक। तो अठारह सौ संतानवे में अब आपके होता क्या है कि इथोपिया के ऊपर आपके इटली का शासन था। इथोपिया के सारे लोग इकट्ठे हुए, पच्चीस पचास हजार लाख जो भी होंगे, कुल्हाड़ी, फरसा, भाला, तलवार, हथियार, गुलेल, डंडा, फावड़ा, खुर्ची, जो इनके हाथ में लगा इन्होंने पकड़े और इटली के लोगों पे कूद पड़े, और कूद पड़े और इन्होंने रेत दिया इटली के लोगों को बाहर। यानी कि आपके इथोपिया ने इटली से स्वयं को स्वतंत्र करा लिया कब, अठारह सौ, भगा दिया सबको बाहर, ठीक है। यानी ये जो आपके गरीब देश था ये अठारह सौ संतानवे में इटली से स्वतंत्र हो गया, ठीक। भारत को इटली से स्वतंत्रता प्राप्त करने में दो हज़ार चौदह का टाइम लग गया था, नहीं लगा था क्या? किसका शासन था दो हज़ार चौदह तक? और कांग्रेस का हेड कौन है? और सोनिया गांधी फ्रॉम, ठीक। तो यहाँ तो कुल मिला के आपके ये आपके कहानी क्या थी कि अठारह सौ संतानवे में आपके इटली के शासन से आपके मुक्त हो गया कौन, इथोपिया। अब जब ये कहानी आपके हुई तो उस समय न्यूज़पेपर आपके आने लगे थे, ठीक है। अंग्रेजी में भले ही आते थे लेकिन न्यूज़पेपर आना शुरू हो गए, न्यूज़ आपके छप गई, न्यूज़ आपके छपी, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, पटना यूनिवर्सिटी, ठीक है, इनके आपके प्रमुख चौराहों पर जो आपके बड़े बुजुर्ग टाइप के जो लीडर होते हैं, जो M B M A M A हो चुकी है, पी एच डी हो चुकी है, नौकरी वोकरी मिल नहीं रही, बाबा टाइप के लोग ये न्यूज़ पढ़ रहे हैं। ये देखो भैया क्या लिखा है इसमें, इथोपिया ने इटली को हरा दिया। अब वहां सौ पचास जितने भी लड़के छोरे जो खड़े हुए हैं, क्या बात कर रहे हो भैया, इथोपिया ने इटली को हरा दिया, मतलब हम उत्तर प्रदेश के लोग संख्या में उनसे ज्यादा, ठीक, ताकत में उनसे ज्यादा, नंबर एक से ज्यादा नंबर दो के असले अपने पास।
ठीक, यानी कि हर चीज में उनसे ज्यादा, पढ़े लिखे उनसे ज्यादा, सब व्यवस्था हमारी बात ज्यादा, तो वो हरा सकते हैं तो हम क्यों नहीं। ये घटना आपके यहां हुई। अब जैसे ही ये विचारधारा आपके भारत में आई, ठीक, तो आपके सबसे पहले भारत में अब यहां से शुरू होती है सारी कहानी गरम पंथ की। अठारह में आपके पुणे के रहने वाले थे चापेकर ब्रदर्स, पढ़ी उन्होंने भी ये खबर पढ़ी तो दोनों के पास देसी कट्टे भी रखे थे। अब देसी कट्टे रखे तो उन्होंने निकाले दोनों ने, पूना के प्लेग कमिश्नर आपके रैंड एंड एमस्ट को गोली मार दी। यानी कि भारत के अंदर जो पहली क्रांतिकारी गतिविधि हुई वो कब हुई? अठारह सौ संतानवे। इससे पहले हुई नहीं थी। इससे पहले तो रिक्वेस्टबाजी चल रही थी कि दे दो स्वतंत्रता, दे दो स्वतंत्रता, ऐसे थोड़ा ना मिलने वाली है, ठीक। तो यहाँ अठारह सौ संतानवे में पहला मनोबल आपके ये टूटा। अब इसके बाद में अब आपके एक दूसरी घटना होती है आपके बीसवीं सदी के शुरुआत में। बीसवीं सदी के शुरुआत में आपके एक देश हुआ करता था और एक ये छोटा सा देश शुरू होते ही खत्म हो जाता है, ये हुआ करता था जापान, ठीक है। तो यहां आपके बीसवीं सदी के शुरुआत में कहानी आपके ये हुई कि ये जो आपके रसिया था इसने आपके अटैक कर दिया किसके ऊपर? ये तो चलते रहते थे अटैक तो उस टाइम कोई भी किसी के ऊपर कर देता था। अब अटैक कर दिया जापान को, बेचारे को घेर लिया चारों तरफ से, छोटा सा देश नन्हा सा, शुरू होते ही खत्म हो जाता है ये, ठीक है। तो अब आपके जापान के ऊपर आपके अटैक कर दिया और रसिया की सारी नेवी जापान के चारों तरफ लगी और रसिया के आपके आर्मी कहती है जापान के आर्मी हेड से सरेंडर कर दो फटाफट। तो आपके जापान कहता है क्यों सरेंडर करना है भाई, हमारा स्वतंत्र देश है, ऐसे कैसे कर देंगे सरेंडर। तो आपके रसिया का आर्मी हेड कहता है कि देखो सरेंडर कर दो नहीं तो तीस मिनट में हम पूरे देश को ख़त्म कर देंगे। तो जापान ने कहा कि देखो हम छोटे ज़रूर हैं, मजबूर मत करो हमें। तो रसिया ने आपके फिर कहा कि तीस मिनट का टाइम है, तो जापान ने कहा उनतीस मिनट का टाइम है अब तुम पे, अगर उनतीस मिनट के अंदर ये सारे जहाज नहीं हटे तो फिर आप तीसवा मिनट का नंबर नहीं लगेगा आपका, ठीक। अब रसिया क्षेत्रफल से भले ही बड़ा हो, जापान टेक्नोलॉजी से बहुत बड़ा था, ठीक। तो रसिया ने आपके हल्के में ले लिया, छोटा सा नन्ना मुन्ना सा देश है तो ये क्या कर पाएंगे हमारा। जापान ने दिखाई अपनी टेक्नोलॉजी और उनतीसवें मिनट में रसिया की पूरी नेवी पैसिफिक ओशियन में सब खत्म। अब इसके बाद में फिर अब आपके जापान ने उतारी अपनी आर्मी और दौड़ाना शुरू किया रसिया की आर्मी को। ये सिचुएशन यहां से चलते चलते पहुंच गई कहां, पूरा रसिया आपके जीत लिया। और मॉस्को में जाके अब आपके जापान की आर्मी पूछेगी अब बताओ क्या करना है। तो अब यहाँ इस कहानी में हुआ ये कि अब ये भी खबर छपेगी अखबारों में। अब ये खबर आपके अखबारों में छपी तो फिर वही इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के लड़के।
ठीक, तो अब इन्हों में फिर जोश आ गया सब में, फिर जोश आ गया तो अब तो कि ये जापान जैसा छोटा सा देश इलाहाबाद से भी छोटा है, ये तो सही में छोटा है इलाहाबाद से, ये तो इलाहाबाद जिले से छोटा है। जब ये देश रसिया जैसे देश को कंट्रोल कर सकता है, ठीक, पूरी पृथ्वी के आपके 25% क्षेत्र में फैला है जो देश, ठीक है, तो हम क्यों इन अंग्रेजों को कंट्रोल नहीं कर सकते। अंग्रेज भी उतने ही थे जितने इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में छात्र थे, सवा लाख तो थे कुल। तो इसका मतलब आपके ये कि अब यहां से क्या हुआ कि अब माहौल बनना शुरू हुआ। तो अब आपके देश का जो युवा वर्ग था, आपके युवा वर्ग ने कहा कि अब ये जो बूढ़े पुराने लोग हैं इनको साइड करो, अब आजाद हम कराएंगे, ठीक। और अब पूरे के पूरे देश के युवा अब आपके क्या हो गया, संगठित हो गया, और देश में अब आपके एक ही मांग, स्वराज। स्वराज की मांग आपके नरम पंथ के फेज में कभी आई नहीं थी, स्वराज की मांग आई गरम पंथ में कि भारतीयों का शासन भारतीयों के हाथ में दिया जाए। अब कहानी आपकी ये हुई कि पूरी देश में आपके आ गई किसकी मांग, स्वराज की। अब स्वराज की जब आपके मांग आई तो क्या हिंदू, क्या मुस्लिम, क्या दलित, क्या उच्च वर्ग, क्या निम्न वर्ग, आपके सब आंदोलन में आपके कूद पड़े, टोटल पूरा युवा, टोटल यूथ, ठीक है। अब जब आपके भारत के अंदर ये पूरा दौर चल रहा था तो उस समय आपके भारत नए नए गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बन के आए थे लॉर्ड कर्जन। कर्जन भारत आपके आ चुके थे। अब कर्जन की आपके एंट्री भारत में होती है और ब्रिटेन पीएम का फोन आता है आपके कर्जन के पास, कर्जन क्या चल रहा है भारत में, ये इतना जिंदाबाद मुर्दाबाद क्यों चल रहा है? तो कर्जन आपके कहते हैं कि ऐसा है पीएम महोदय, ये जिंदाबाद मुर्दाबाद आपके इसलिए भारत में चल रहा है कि आपने भारत पे जिन विकल्पों से शासन किया था ना, उन विकल्पों को दोहरा लें हम, ठीक। पावर, आपके पास पावर है 1.25 लाख और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के छात्र है 5 लाख, सिर्फ एक के, ठीक है। तो इसको तो आप सोचना भी मत। और अगर पूरे भारत की बात करें तो पूरे भारत की पॉपुलेशन थी उस समय 25 करोड़। अगर ये खड़े भी हो गए तो आपको भागने हुए भी रास्ता नहीं मिलेगी। तो पावर की दम पे अब आप भारत को लंबे समय तक शासन नहीं कर सकते। तो अब आपके क्या करना होगा, आप कहते हो कि आपने भारत में वेलफेयर एक्टिविटीज की, ये जो वेलफेयर एक्टिविटीज हैं इनकी हकीकत आ गई भारतीयों के सामने। भारतीय इससे भी गुस्सा है, ये सारी वेलफेयर एक्टिविटीज आपकी नकार दी गई। अब आप लेके आए भारतीयों का ब्रेन वॉश करने के लिए इस वाइट्स मैन बर्डन थ्योरी को, ठीक। वाइट्स मैन बर्डन थ्योरी का ये जो आपके पहला पिलर था ये तो बहुत पहले ही टूट चुका था, और अब आपके टूट गया ये दूसरा पिलर, ये भी टूट गया। अब आपके ये अगर आपके दूसरा पिलर आपके ये टूट गया, ठीक है, तो अब स्वाभाविक सी बात है कि भारत में आपके आंदोलन तो भड़केगा, और भारत का पूरा युवा आपके अब आ गया किस पे, रोड पे। और युवा रोड पे ही नहीं आया, अब तो इन्होंने हथियार उठा लिए थे, अब तो इन्हें आपके ब्रिटिशर्स जहां दिखे वहां ये ठोक दे, कोई बम फोड़ दे, कोई गोली चला दे। ब्रिटिशर्स का रहना मुश्किल कर दिया भारतीयों ने। यही पूरा रिवॉल्यूशनरी फेज चल रहा था इंडिया के अंदर। तो फिर आपके ये जो ब्रिटिश पीएम है, ये ब्रिटिश पीएम अब आपके किससे कहेंगे कर्जन से। क्या कहेंगे आपके कर्जन से? कि कर्जन आपके ऐसा है सिस्टम, ठीक, कुछ भी हो भारत को आज़ाद नहीं होने देना है, और अगर तुम भारत को आज़ाद करा दो तो आना ही मत इंग्लैंड लौट के, ठीक है। तो अब आपके कर्जन के ऊपर ऊपर से दबाव बढ़ गया। अब कर्जन के ऊपर आपके दबाव बढ़ गया तो आपके कर्जन के ऊपर क्या दबाव था, किसी भी स्थिति में भारत आज़ाद ना हो जाए, ठीक है। ये कर्जन के ऊपर अब दबाव बढ़ा, कर्जन के ऊपर जब ये प्रेशर बढ़ा तो अब कर्जन अपने दिमाग से थोड़ा सा काम लेंगे, और दिमाग से आपके काम लेंगे, और कर्जन आपके यहाँ एक नई थ्योरी आपके देंगे, डिवाइड एंड रूल। अब इससे ब्रेन वॉश करेंगे भारतीयों। अब इस डिवाइड एंड रूल से भारतीयों का आपके ब्रेन वॉश होगा किस तरह से, अब हम ये देखें, ठीक है। ब्रेन वॉश आपके इस तरह से होगा कि भारत के अंदर आपके स्वतंत्रता आंदोलन आपके चल रहा है बड़ी तेजी से, ठीक है। स्वतंत्रता आंदोलन बड़ी तेजी से आपके चल रहा है, ये है आपके कोई स्वतंत्रता आंदोलन भारत के अंदर चला जा रहा है, ठीक। उद्देश्य है आपके स्वराज। अब इस आंदोलन में मान लिया हमने कि आपके सौ लोग हैं, कितने लोग हैं? सौ लोग। अब उस समय भारत की पॉपुलेशन में अगर हम देखें तो सबसे ज्यादा आपके कौन है, उसके बाद ठीक है, बाकी तो सब माइनर कर दें, यही लोग थे। अब ये जो आपके स्वतंत्रता आंदोलन है तो पॉपुलेशन के हिसाब से मान लिया अस्सी लोग ये आंदोलन कर रहे थे, बीस लोग ये आंदोलन कर रहे थे, ठीक है। ये आपके अस्सी और बीस सौ लोग आपके जिंदाबाद मुर्दाबाद करते हुए इलाहाबाद से दिल्ली आ गए, ठीक है। तो अब ये आपके सौ लोग जिंदाबाद मुर्दाबाद आपके कर रहे और आगे से इनको कर्जन की गाड़ी दिख गई। भारतीयों की खास बात है, जैसी पुलिस की गाड़ी दिखती है और तेज जिंदाबाद और तेज मुर्दाबाद, ठीक, डंडा पड़े उसके बाद भले ही भग जाएं, लेकिन दिखते तो सबसे तेज जोश में बोलते हैं। ये भी बोल रहे सौ लोग आपके जिंदाबाद मुर्दाबाद, ब्रिटिश सरकार आपके मुर्दाबाद, तमाम ये कहानी आपके चल रही। अब कर्जन की गाड़ी आपके आके, अब कर्जन की आपके यहाँ गाड़ी आके रुकी, कर्जन गौर से देख रहे। अब कर्जन क्या करते हैं, अब यहाँ से अब आपके दिमाग चलाते हैं, ठीक। अब कर्जन आपके दिमाग ये चलाते हैं कि ये जो आपके बीस लोग थे आपके, इन बीस में से किसी एक व्यक्ति को आपके ये बुलाते हैं। इन बीस में से आपके बुलाया किसी एक को, ठीक है, एक को बुलाया तो बाकी के और भी चल दिए कि हमारे भाई लोग हम कैसे रुक जाएं। तो बाकी के धीरे धीरे एक एक करके सारे लोग ये बीस कहाँ हो गए, यहाँ इकट्ठे हो गए पूरे, ठीक। यानी कि उन्होंने स्पेसिफिक क्या किया, एक कम्युनिटी को बुला दिया। अब कर्जन इन बीस लोगों से पूछते हैं क्या कर रहे हो तुम लोग, तो ये बीस लोग कहते हैं दिखाई नहीं दे रहा क्या, आंदोलन कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं।
कर्जन कहते हैं क्यों कर रहे हो आंदोलन? आंदोलन क्यों करते हैं? स्वराज चाहिए हमें, इसलिए कर रहे हैं आंदोलन, और किस लिए कर रहे हैं? ठीक, तो अब आपके कर्जन कहते हैं स्वराज लेके क्या करोगे? तो ये आपके बीस लोग कहेंगे स्वराज लेके करेंगे क्या? भारतीयों का शासन हम भारतीय करेंगे। ठीक, यानी कि स्वराज जब हमें मिलेगा तो हम खुद अपना शासन करेंगे। ये बात किसने कही? इन बीस लोग। ठीक है, तो अब आपके कर्जन कहेंगे इन बीस लोगों से, अब यहां से इन्होंने दिमाग घुमाना शुरू किया। इन बीस लोगों से कहेंगे कैसे करोगे भैया तुम अपना शासन? तो ये बीस लोग कहेंगे कि जब आप यहां से जाओगे हम डेमोक्रेसी लाएंगे, और जब हम लोकतंत्र को लेके आएंगे तो हम अपने प्रतिनिधि भेजेंगे और हम यहां भारत पे शासन करेंगे। तो कर्जन कहता है यही बात तो मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर हम जाएंगे तो तुम कैसे अपना शासन करोगे, क्योंकि अगर डेमोक्रेसी आई तो डेमोक्रेसी में आपके शासन वो करता है जो मेजोरिटी में होता है, और मेजोरिटी में इस देश में हिंदू। पूरा दिमाग घुमा दिया उसने बीस। अब ये बीस लोग जो सुबह से भूखे प्यासे जिंदाबाद मुर्दाबाद करने लगे हुए थे, चार बार डंडे इनमें पड़ गए। ये कहते हैं हम ऐसे ही आपके जिंदाबाद मुर्दाबाद कर रहे हैं। ठीक, ये तो बात सही कह रहे हैं कर्जन, अगर देश स्वतंत्र हो भी गया और लोकतंत्र आ भी गया तो हम कहां शासन करेंगे, शासन तो ये करेंगे। इससे पहले इनके दिमाग में ऐसी कोई बात थी नहीं, यानी कि जब तक ये आंदोलन कर रहे थे तब सब भारतीय थे, कर्जन ने इनको मुसलमान बना दिया। ये मुसलमान थे नहीं, कर्जन ने एहसास करा दिया आप भारतीय नहीं हो, आप मुस्लिम हो। ठीक है, और लोकतंत्र में शासन वो करता है जो मेजोरिटी यानी कि बहुमत में होता है। ठीक है, तो अब आपके ये बीस लोगों का दिमाग खराब और ये बीस लोग आंदोलन से धीरे धीरे गायब। अब ये अस्सी लोग ढूंढे, बीस कहाँ गए सारे अपने भाई लोग, इन्हें तो पता ही नहीं कि हो क्या गया, तो ये बीस खिसक गए वहां से। ठीक है, अब इसके बाद में ये बीस लोग आपके गुप्त चर्चा किए कि क्या करना चाहिए, ये तो बात सही कह रहे हो। ठीक है, तो अब ये बीस लोग आपस में कहते हैं अब कर्जन ने आपकी समस्या बताई तो समाधान भी कर्जन ही बताएंगे। तो शाम को चुपचाप ये बीस लोग कर्जन के यहाँ पहुंच गए। तो कर्जन से आपके कहते हैं कि अब बताओ समस्या, आपने समस्या तो बता दी कि हमारा शासन नहीं आएगा, अब हम शासन में कैसे आए। ठीक है, तो अब कर्जन इन बीस लोगों से कहेंगे देखो ऐसा है, सबसे पहले तो ये भारत स्वतंत्र होगा नहीं होगा इस बात को आप अपने दिमाग से निकाल दो। आपको शासन में आना है, आपको विधायक बनना है, मैं आपको विधायक बनाऊं। ठीक, उन्नीस सौ नौ में हम एक एक्ट लेके आ रहे हैं और उस एक्ट के द्वारा हम ऐसी व्यवस्था कर देंगे, कैसी व्यवस्था कि हम विधायकी के इलेक्शन शुरू कर रहे हैं उन्नीस सौ नौ में, उन्नीस सौ नौ से प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन शुरू हो जाएंगे और हम एक ऐसी व्यवस्था करेंगे कि आप जहां खड़े होगे वहां आपको कोई हरा ही नहीं पाएगा, आप ही विधायक बनोगे। ये व्यवस्था आपके इन्होंने करने की बात कर दी।
और इस व्यवस्था को आपके नाम दिया गया सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम, प्रत्यक्ष निर्वाचक मंडल व्यवस्था। और प्रत्यक्ष निर्वाचक मंडल व्यवस्था आपके क्या कहती है? मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र में सिर्फ मुस्लिम ही कैंडिडेट होगा और मुस्लिम ही वोटर होंगे। मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र में हिंदुओं को ना चुनाव लड़ने का अधिकार होगा ना वोट देने का अधिकार होगा। तो अब इनको वैसे भी कोई नहीं हरा पाएगा। तो मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र में जो इन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम की व्यवस्था शुरू की, ठीक, इस व्यवस्था का उद्देश्य क्या था कि ये जो 20 लोग हैं इनको इस राष्ट्रीय आंदोलन से डेविएट कर दिया जाए। तो अब ये 20 लोग कहेंगे कि आप इतने महान हो कर्जन, हम वैसे ही आपके विरुद्ध आंदोलन कर रहे थे, ठीक, आप इतना सोच रहे हो हमारे बारे में कि सीधा विधायकी दिला रहे हो हमें बिना किसी दबाव के, बिना किसी प्रभाव के, तो अब बताओ हमारी भी तो जिम्मेदारी है कि हम क्या करें आपके लिए। तो कर्जन इन 20 लोगों से कहेंगे कि सबसे पहला काम इन 80 लोगों का अपोज, ठीक, सबसे पहला काम आप क्या हो, संगठन बनाओ, मुस्लिम लीग। मुस्लिम लीग का पहला उद्देश्य कांग्रेस का विरोध, कांग्रेस जो कहे वो तो बिल्कुल नहीं करना, ठीक, क्योंकि कांग्रेस मुस्लिम लीग के बनते ही कांग्रेस ऑटोमेटिक हिंदुओं की पार्टी घोषित हो गई, सिंबॉलिक, ठीक है। हालांकि ऐसा था नहीं कि कांग्रेस में सिर्फ हिंदू ही हो, मुस्लिम लीग से ज्यादा मुसलमान कांग्रेस में थे, ठीक है। तो यहां आपके सिंबॉलिक रूप से मुस्लिम लीग आपके मुसलमानों की पार्टी बन गई, जबकि ऐसा था नहीं, ठीक है। यानी ब्रिटिश सरकार की वजह से या ब्रिटिश सरकार की डिवाइड एंड रूल पॉलिसी की वजह से इन्होंने मुस्लिम लीग को खड़ा कर दिया। दूसरा, आप कभी भारत की स्वतंत्रता की मांग नहीं करोगे, ठीक, ये दूसरी इन्होंने डिमांड कर दी। और ब्रिटिश सरकार के प्रति आप लॉयल रहो, ये तीन इन्होंने आपके क्या कर दी डिमांड। मुस्लिम लीग का आपके हुआ गठन, ठीक है। और कर्जन की जो डिवाइड एंड रूल पॉलिसी थी, इस डिवाइड एंड रूल पॉलिसी को एग्जीक्यूट करने के लिए ही लाया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909, मार्ले मिंटो रिफॉर्म, ठीक। मार्ले थे उस समय सेक्रेटरी ऑफ स्टेट और मिंटो थे आपके उस समय वाइस, ठीक है। तो आपके इसका सबसे पहला ही प्रोविजन था क्या, separate electorate system introduced for Muslims, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल व्यवस्था की शुरुआत, यही सबसे पहला प्रोविजन था। अब अगर इलेक्शन होंगे तो सीटों की संख्या बढ़ानी पड़ेगी, तो लेजिस्लेटिव काउंसिल्स में सीट्स की संख्या बढ़ाई गई। पहले से और सुधार करने हैं तो और क्या करना होगा, लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर्स में या मेंबर्स को बजट पर वोट देने की शक्ति दे दी गई। अठारह सौ बानवे में डिस्कस करने की शक्ति थी बजट पे, 1909 में वोट देने की शक्ति दे दी गई। ये आपके दूसरा रिफॉर्म हुआ, ठीक। गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में आपके एक भारतीय सदस्य एसपी सिन्हा को आपके नॉमिनेट कर दिया गया, ठीक। ये रिफॉर्म किए गए किसमें, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909, ठीक है। तो अब इसमें आपके यहां तक का ये पूरा सिस्टम समझ में आया क्यों आई एक?
तो इसे नोट कर लो।
तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909, भारत शासन अधिनियम 1909, इसका दूसरा नाम मार्ले मिंटो रिफॉर्म, नीचे हम बोल रहे हैं ना अभी, ठीक है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909, Morley Minto reform. Lord Morley थे इस समय सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, भारत सचिव, यानी कि इंडिया मिनिस्ट्री के हेड, और लॉर्ड मिंटो थे कौन? Governor general of India and viceroy, ठीक है। इसका सबसे पहला प्रोविजन लेजिस्लेटिव काउंसिल के साइज एंड फंक्शन को बढ़ाया गया, ये लगातार बढ़ेंगे, ठीक है। फंक्शन में आपके क्या किया गया, लेजिस्लेटिव काउंसिल के जो मेंबर्स हैं जो बजट पर डिस्कस कर सकते थे, अब उन्हें बजट पर वोट देने का अधिकार दिया गया। गवर्नर जनरल की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में एक भारतीय सदस्य की नियुक्ति दी गई, और कौन था वो भारतीय सदस्य? एसपी सिन्हा। तो गवर्नर जनरल की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में एक भारतीय सदस्य की नियुक्ति, ठीक है। और इसके बाद में आपके अगला प्रोविजन इसमें कौन सा था? Separate electorate system introduced for Muslims, ठीक। तो अगला प्रोविजन इसमें नोट करना।
तो 1909 के अधिनियम का आपके जो सबसे डिस्प्यूटेड प्रोविजन था आपके वो क्या था? Separate electorate systems introduced for Muslims, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल व्यवस्था की शुरुआत। इस व्यवस्था में आपके क्या किया गया? कोई दो चुनाव क्षेत्र है, एक ऐसा चुनाव क्षेत्र जो हिंदू बाहुल्य और एक ऐसा जो मुस्लिम बाहुल्य। जिस चुनाव क्षेत्र में हिंदू मेजोरिटी में, उस चुनाव क्षेत्र में चुनाव में जो कैंडिडेट खड़ा होगा वो हिंदू और मुस्लिम कोई भी हो सकता है, और जो वोटर होंगे वो हिंदू और मुस्लिम दोनों होंगे। लेकिन जो चुनाव क्षेत्र में आपके मुस्लिम बाहुल्य चुनाव क्षेत्र है यानी मुस्लिम मेजोरिटी में, उस चुनाव क्षेत्र में जो कैंडिडेट होगा वो ओनली, और जो वोटर होंगे वो ओनली। तो ये था सेपरेट इलेक्टोरेट सिस्टम, ठीक है। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 के बाद जो आपके अगला एक्ट आएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 यानी मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म। अब मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म जो आएगा, अब इसके पीछे भी एक पूरी बैकग्राउंड स्टोरी होगी, स्टोरी थोड़ी सी बड़ी है तो इसको हम देखेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। क्लियर हुआ यहाँ तक? ठीक है।